मिलेट की आइटम बना के उसका सब कुछ बनता है, इडली, डोसा, ढोकला, हांडवा, आप जो भी रोटी, पराठा और खिचड़ी, पुलाव, उपमा, सब कुछ बनता है उसका। यूट्यूब पे डॉक्टर खादर वली सर्च कर देने का, मिलेट के बारे में सब कुछ आपको जानकारी दे देंगे। डॉक्टर खादर वली, जिसको द मिलेट मैन कहा जाता है, उन्होंने मिलेट से काफ़ी लोगों के कई रोग मिटाए हैं। उनकी अमली बना के उनको फर्मेंट करके कैसे खाना है, तो ज़्यादातर लोग जानते ही है मिलेट्स के बारे में, तो वो अपने पास है। इधर ये जो है ये सब मिलेट्स है, पांच किस्म के मिलेट्स हैं। मिलेट्स से जिनका वजन कम है उनका बढ़ता है, जिनका ज़्यादा है उनका आहिस्ता आहिस्ता कम होगा। अगर ज़्यादा खाएंगे तो नहीं होगा कम, मात्रा आपको तय करनी होगी। तो मिलेट से काफ़ी रोग जाते हैं। इसके बारे में आप लोग यूट्यूब में देख लेना, तो इसके बारे में मैं ज़्यादा ना बताऊं क्योंकि फिर वक्त नहीं है, मुझे सारे टॉपिक ज़्यादातर आज ही कवर करने हैं। तो आप शाम के वक्त में मिलेट्स की हर कोई आइटम बना के खा सकते हैं। इस बार तो मैं रुकने वाली नहीं हूँ, वरना फर्स्ट डे जब मेहमान आते हैं उसी दिन हम मिलेट्स की इडली सांभर खिलाते हैं सबको, और या फिर आखिरी दिन खिलाते हैं। लेकिन मैं दोनों में से एक भी बार हाजिर नहीं हूँ, वरना हम बना के आपको खिलाते। तो इसके लिए आपको सितंबर में आना पड़े, क्योंकि सितंबर में मैं पूरे दिन हूँ। तो आ, इसका टेस्ट भी बहुत बढ़िया रहता है। इसमें भरपूर बी ट्वेल्व है, कैल्शियम है और काफ़ी रोगों को ये मिटाता भी है। जैसे आप हो सके तो जो रोगी है पहले रसाहार और फलाहार करे, उसके बाद का जो स्टेप है आगे, क्योंकि तपश्चर्या जब हम करते हैं, रसाहार फलाहार तो हर कोई कर सकता है, लेकिन कठिन में कठिन तपश्चर्या, कठिन में कठिन रोग जिसको है वो उसको करनी है, वो है एकाहार, एक ही आहार का आपको प्रयोग करने का।
रोग आपको पता है आपको क्या है, मुझे नहीं पता है। आप अंदर क्या भर के और क्या लेके आए हो मुझे नहीं पता है, लेकिन आपका रोग अगर बहुत भारी है डॉक्टर के कहने के अनुसार, बहुत ऐसा कोई रोग है कठिन वाला कि जो मिट नहीं सकता है और आप आखिरी रास्ता ढूंढ के इधर आए हैं, तो आपको रसाहार के बाद एकाहार में जाना होगा। एक ही आहार का सेवन, जिसका सीज़न चलता है उस आहार पे हम आपको एकाहार करवाएंगे। ये आप किसी अनुभवी साधक से पूछ के इसका आगे का सेवन कर सकते हैं, क्योंकि जिसका सीज़न आए उस पे आप चल सकते हैं जब आपका मन करे। उसमें आम का एक आहार और अंगूर का एक आहार, वो सेमिनार भी लगते हैं और ऑर्गेनिक अंगूर के भी, ऑर्गेनिक अंगूर के ऊपर भी सेमिनार लगते हैं। तो ये सेमिनार आठ दस दिन के होते हैं। ऑर्गेनिक चीज़ें क्यों खानी चाहिए? क्योंकि पेस्टिसाइड से आप सबको पता है कि कैंसर आता है। तो आजकल हर सब्जियों में, फलों में पेस्टिसाइड सबसे ज़्यादा छिड़का जाता है। उसको हम धो सकते हैं अल्कलाइन वाटर से, या फिर अभी जो मशीन निकला है कंगेन वाटर का, उसमें भी एक एसिडिक वाटर निकलता है ये सब्जियां और फल धोने के लिए। लेकिन अपने पास अगर कुछ भी नहीं है तो क्या करेंगे? तो एक सादा तरीका, अपने घर में फिटकरी ला दीजिए, एक एक टुकड़ा पाँच दस रुपये का आएगा। फिटकरी तो बहुत सस्ती मिलती है। बस वो फिटकरी का एक टुकड़ा आप बड़ा सा टब लीजिए। पहले आप एक बार अच्छे से जो भी आपको पूरे दिन में यूज़ करना है आप वॉश कर दीजिए सादे पानी से। फिर आप बड़ा टब लीजिए, उसमें फिटकरी का टुकड़ा डालिए, पाँच मिनट रखिए और पांच बार घुमा के वो टुकड़ा वापस रख दीजिए, वो रोज़ काम आएगा। वो फिटकरी वाले पानी में पूरे दिन का फ्रूट्स और वेजिटेबल्स डुबा दीजिए आधे घंटे के लिए या आपको जितना वक्त है, और फिर आप अच्छे से घीस के उसको धो ले, फिर आप उसको सादे पानी से धो ले। दूसरा तरीका है सादा नमक, जो पाँच या दस रुपये के जी आता है, वो नमक के पानी में भी आप फ्रूट और वेजिटेबल डुबा के रख सकते हैं और फिर अच्छे से धो सकते हैं। तीसरा रास्ता है नींबू।
नींबू का रस आप पूरे दिन में आपको जितने चाहिए उतने नींबू आप निचोड़ के उसका रस अलग ले लो और उसके जो छिलके बचे ना वो आप पानी में ऐसे ऐसे कर दो और उस पानी में सब डुबा के रखो, ताकि ऊपर ऊपर से जो भी दवाइयाँ छिड़की है वो आसानी से निकल जाए। ये तरीके हैं सब्जी और फ्रूट्स के धोने के लिए, जो ऊपर का पेस्टिसाइड्स हटाएगा। ऑर्गेनिक मिले तो, अगर आप गांव में रहते हैं तो आपको ज़्यादातर ऑर्गेनिक ही मिलेगा, लेकिन सिटी में संभावना कम है। आप किचन गार्डन भी कर सकते हैं, कोई कोई चीज़ें उगा भी सकते हैं अपने टेरेस पे, अपने गैलरी में। अभी तो ऐसे कई किचन टेरेस के आ, अरे सॉरी किचन और टेरेस फार जो उगाते हैं, ऑर्गेनिक फार्मिंग करते हैं, तो ये सब आप कर सकते हैं अगर शौक़ है और आपके पास वक्त है तो। दुनिया में सबसे बड़ी बीमारी आप समझते हो कि कैंसर है, नहीं, कैंसर से भी बड़ी बीमारी है। आपको पता है क्या है? कैंसर से बड़ी बीमारी कभी आपने देखी है? सबसे बड़ी बीमारी है गरीबी। बहुत बड़ी बीमारी है ये। ये जिस इंसान को होती है ना, उसे पता होता है कि उसे कितनी चिंता रहती है कल की। कैंसर के पेशेंट को तो चलो पता है कि एक दिन जाना है, सबको जाना है, आज नहीं तो कल। लेकिन गरीबी सबसे बड़ी बीमारी क्यों है? अगर उसको हम हटाना चाहते हैं तो हमें सर्वप्रथम अपने रोग मिटाने होंगे, तो ही हम किसी को काम आ सकेंगे ना। दर्द रहित जीवन, दवा रहित जीवन बनाना होगा, क्योंकि हम अपने कमाई का ज़्यादातर हिस्सा दवाइयों में डालते हैं, अस्पतालों में डालते हैं। इंसान बीमार ही रहता है, आप देखते हो कोई ना कोई बीमारी। आप इतने जने हो ना, आप जहाँ पे रहते हो ना, उस सोसाइटी में, उस अपार्टमेंट में, उस परिसर में, आपके समाज में केवल एक घर नॉक करके दिखाइए जो किसी भी पथी की दवाई ना लेता हो।
केवल एक घर चाहिए, ज़्यादा नहीं चाहिए। आपके परिवार, आपके समाज, आपकी सोसाइटी, आपके अपार्टमेंट, आपके फ्लैट से नॉक करके एक ही घर चाहिए जो किसी भी पथी की दवाई ना लेता हो। जो नेचुरोपैथी अपनाते हैं उसके घर में दवाई नहीं आती है, लेकिन जो नहीं अपनाते हैं उनके घर में ज़रूर दवाई आती है। तो क्या आप में से कोई ऐसा है घर जो किसी भी पथी की दवाई ना लेता हो, कोई फक्की ना लेता हो? है कोई? नहीं है ना। तो सबसे बड़ी गरीबी ये है, दवाई खाना, ये सबसे बड़ी गरीबी है, क्योंकि हम मोहताज हो जाते हैं। डॉक्टर के पास जाना ही पड़ता है, पॉकेट में पैसे हो या ना हो, महीना हुआ जाओ, क्योंकि दवाई खत्म है। डर है, दवाई नहीं लेंगे तो क्या होगा। ये दवाई से ही हम छुटकारा पा ले तो। दवाई से छुटकारा पाने का एक ही रास्ता है, पहले अपने घर में पैकेट वाला पराई माँ का दूध लाना संपूर्ण बंद कर दो, संपूर्ण बंद। पराई माँ का दूध तमाम रोगों की गंगोत्री है, तमाम रोगों को जो न्योता देता है वो है पराई माँ का दूध। सुबह भी बताया कि हर माँ का दूध अपने बच्चे के लिए है। दुनिया में चौरासी लाख योनि है, मनुष्य के अलावा किसी भी योनि के पशु प्राणी को, पक्षी को आपने पराई माँ का दूध पीते हुए देखा है? गाय भैंस का, भैंस ऊंट का, ऊंट बकरी का, कुत्ता बिल्ली का, किसी का दूध पीते हैं क्या? बिल्ली सबका दूध पी जाती है, कुत्ते को डालते हैं तो कुत्ते भी पी जाते हैं, लेकिन उसको डालते हैं तो पीते हैं। बिल्ली तो घर में दूध पड़ा है तो उसमें भी मुंह डाल देती है, लेकिन बाकी किसी प्राणी को आपने पराई माँ का दूध पीते हुए नहीं देखा है। हुआ किसी को कोरोना, किसी के अस्पताल, किसी को बाईपास हुआ? कभी कोई गाय का बाईपास हुआ, कभी कोई भैंस जो इतनी मोटी है, हाथी जो इतना बड़ा मोटा, उसको कभी हार्ट अटैक हुआ?
क्यों नहीं हुआ? क्योंकि उसका खान पान सही है, उसकी काया भले कदावर है, लेकिन उसको हार्ट अटैक नहीं होता है, क्योंकि वो प्राकृतिक भोजन खाता है। केले का पूरा लूम खा जाएगा, आप रखोगे ना तो पपीता पूरा का पूरा अपनी सूंड से उठा के ले लेगा, छिलता भी नहीं है, उसके सीड के सहित खा जाता है, उसको कुछ भी नहीं होता है। अपन तो छील के खाए, अच्छे से धो के खाए, काट के खाए, फॉक से खाए कि हाथ से इन्फेक्शन लग जाए, और फिर भी इंसान बीमार। क्यों? कारण एक ही है, पराई माँ का दूध सभी रोगों की गंगोत्री है। माँ का दूध यानी कि अपना दूध जब हम अपने बच्चे को देते हैं ना, वो जीरो फैट का होता है। जब हम उसे छः महीने के बाद ऊपर का दूध शुरू करते हैं तो हम थोड़े ना अपने घर में गाय पालते हैं। अपने बच्चे को दूध देने के लिए न गाय पालते हैं न बकरी पालते हैं। हम तो मार्केट से दूध लाते हैं ना, अमूल की थैली लाए या आपके यहाँ महानंद मिले, श्रेष्ठ मिले, पता नहीं कौन सा मिलता है। देश देश में दूध बदलता है, लेकिन है तो पराई माँ का। जगह जगह से आता है और पता नहीं कितनी गैया के, कितनी भैंसों के दूध अंदर मिक्स है और कितने दिन रहा तब जाके आप तक पहुँचा। अब वो दूध जब आप पीते हो तो वो सच्चा तो है ही नहीं, पहली बात। और उसके जो फैट्स होते हैं ना, बकरी के दूध में चलो कम फैट है, दो या चार फैट, गाय भैंस के दूध में छः से लेके बारह फैट तक का दूध आता है। इतने फैट आप पचा सकोगे? अपने बच्चे को भी पिलाते हो तो उसको भी आप रोगी बना रहे हो, ओबेस बना रहे हो। वो दूध जो आप अपने बच्चे को, अपने लाडले को पिला रहे हो, वो जहर है। वो आहिस्ता आहिस्ता, खसखस जानते हो ना, कितनी बारीक और कितनी छोटी होती है, उससे भी छोटी आहिस्ता आहिस्ता ब्लॉकेज शुरू कर देता है। लेकिन डिटेक्ट होता है आफ्टर फोर्टी या थर्टी कि अब आपको ब्लॉकेज है। अभी तो कम उम्र में भी हार्ट अटैक आने लगे हैं ना, सबको पता है।
कुंडली में नहीं लिखे हैं, फिर भी हार्ट अटैक आते हैं। क्यों? क्योंकि ये ज़्यादा फैट वाला दूध जो आप पीते हो और दूध से बनी चीज़ें खाते हो, चीज़ बटर पनीर, चीज़ बनाया जाता है बहुत गंदे तरीके से। जितना अपना दूध की हमारी जितनी डिमांड है ना, उतने दूध देने वाले पशु ही हमारे पास नहीं है। दूध बिकता है चौदह हजार करोड़ लीटर, सॉरी मिलता है पशुओं से चौदह हजार करोड़ लीटर और बिकता है चौंसठ हजार करोड़ लीटर। पचास हजार करोड़ लीटर दूध आया कहाँ से? कुछ न कुछ है अंदर। मेलेमाइन वैक्स से दूध बनता है, पानी में यूरिया, कलर, शैम्पू, कैसी कैसी चीज़ें डाल के लोग नकली दूध बनाते हैं और असली दूध के साथ मिक्स कर देते हैं। फिर वो जाता है मंडली में, मंडली में से जाता है डेयरी में, डेयरी में वो 160 डिग्री पे पेस्चराइज होता है। आप समझते हो आप पेस्चराइज दूध पीते हो इसलिए आप सेफ हो, बिल्कुल नहीं। सर्दी खांसी जुकाम आपने कभी किसी प्राणी को देखा है? और आपको तो इधर ये बारिश गिरी नहीं कि इधर भी निकलना शुरू हुआ नहीं। सर्दी खांसी जुकाम ये सब होता रहता है। ये केवल और केवल दूध के कारण है। इधर आपको दूध नहीं मिलता है, इतनी बारिश है, किसी को सर्दी है नहीं है? है, कोई बात नहीं, आप पहली बार आए हैं ना इधर, तो अच्छा सर्दी लेके आए थे, कोई बात नहीं। सर्दी का नियम है सात दिन के बाद ही मिटती है, चाहे कितनी भी दवाई कर लो वो नहीं मिटेगी, वो ढलती ही नहीं है। लेकिन सर्दी का एक सरल उपाय है पाइनएप्पल का जूस। पके हुए पाइनएप्पल का जूस, अगर आपको खांसी है तो आप पके हुए पाइनएप्पल में उसको जब छील देते हो, कांटे निकालने की ज़रूरत नहीं है, पतला पतला छील दो, अच्छे से धो लो, उसके खड़े चार पीस कर लो और बीच का जो आइज वाला पार्ट है ना, हार्ड वाला, वो हल्का सा निकाल दो। उससे ना गले में कभी खिचखिच होती है, तो वो पार्ट हल्का सा निकाल दो, फिर उसके पीस करके जूसर में डाल दो, साथ में छोटा अदरक और एक टमाटर। ये कॉम्बिनेशन आपका सर्दी और खांसी तीन दिन में मिटा सकता है, लेकिन रहना पड़ेगा केवल इस पे।
टमाटर का जूस, नींबू का पानी, नींबू पानी, गर्म पानी में नींबू पानी, ये सब चीज़ें लो तो आपकी सर्दी विटामिन सी से बहुत जल्दी गायब हो जाएगी। लेकिन आप जब आहार लेते हो, वो भी पकवा आहार, तो सर्दी बढ़ जाती है। आप कुछ गरम गरम खाते भी हो तो भी आपकी सर्दी बढ़ जाती है। लोग कहते गरम गरम राब पियो, गरम गरम सूप पियो। हम्म, गलत। उपवास करो तो सर्दी मिटती है। स्टीम लेना चाहिए, हम स्टीम लेने से मना नहीं करते हैं। यहाँ पे उसका भी प्रोडक्ट है। स्टीम के अंदर आप तीन ड्रॉप केवल नास बिंदु डालोगे और फिर स्टीम लोगे, तीन मिनट में या तीन सेकंड में आपकी पूरी ट्रैक खुल जाएगी। आपको कहीं बाहर जाना है, आपको डर लगता है कोरोना का, तो उसका पावर भी नीचे है, बस उंगली पे लगा लो और अलग-अलग नाक के अंदर आप लगा के निकल पड़ो। कोरोना का पेशेंट भी खड़ा है तो भी आपको कोई इन्फेक्शन नहीं लगेगा, क्योंकि अभी आप पूर्ण तरह से नेचुरोपैथी पे हो, और नेचुरोपैथी पे नहीं हो तो भी आप इस चीज़ का घर में लोगों को उपयोग करवा सकते हैं। लेकिन ये दूध बंद करोगे तो सारे रास्ते खुल जाएंगे। ये दूध जितना बिकता है उतना है नहीं, तो उसमें कुछ नकली है। नकली दूध और असली दूध क्या है? तो जो दूध है वो कैसे निकाला जाता है गाय और भैंस के आंचल से। पहले गाय और भैंस को ऑक्सीटोसिन के इंजेक्शन दिए जाते हैं। ऑक्सीटोसिन यानी स्टीरोइड, जिससे उसका दूध ज़्यादा पूरे नस से निकल के आ जाता है। तो ऑक्सीटोसिन के इंजेक्शन दे के उसको निकाला जाता है। आप अभी देखते होंगे कि सिटी की जो गाय है ना, उसके आंचल है ना, वो कद से बहुत ज़्यादा बड़े हैं सिटी में, क्योंकि गांव में तो इतना उपयोग नहीं करते ऑक्सीटोसिन, ये ऑक्सीटोसिन का, लेकिन सिटी में तो बहुत उपयोग करते हैं। तो उसको ऑक्सीटोसिन के इंजेक्शन देने की वजह से गाय और भैंस की जो उम्र होती है ओरिजिनल होती है 20 से 25 साल, लेकिन वो गाय ऑक्सीटोसिन रोज रोज देने से उसकी उम्र रह जाती है 8 से 10 साल।
करीबन 10 से 15 साल उसकी उम्र वो इंजेक्शन से कम हो जाती है, क्योंकि स्टीरोइड है। हम भी स्टीरोइड लेते हैं तो हमारी उम्र भी कम हो जाती है, आप सबको पता है। तो वैसे ही उस अबोल प्राणी को उसके ऊपर जो अत्याचार होते हैं, दूध कब देंगे? जब माँ बनेंगे तो साल भर, डेढ़ साल, उससे ज़्यादा तो नहीं दे सकते ना। तो हमने तो नियमन बना लिया, हम दो हमारे दो, पहले था, अभी तो हम दो हमारा एक। अभी तो ये आ गया है ना, एक से दूसरा कोई भूल से भी ना मांगे, क्योंकि महंगाई इतनी और पाल पोस नहीं सकते हैं क्योंकि जॉब करते हैं। तो सोचिए आप कि गाय और भैंस जब बछड़े देते हैं तो क्या वो हर साल बच्चे पैदा करते होंगे? गाय और भैंस को जैसे ऑक्सीटोसिन के इंजेक्शन दिए जाते हैं ना, वैसे ही हार्मोन के इंजेक्शन दिए जाते हैं और उनको ज़बरदस्ती हर साल माँ बनाया जाता है। समझ रहे हो मेरा मतलब? ज़बरदस्ती किसको कहते हैं? जिसको आप अपनी माता कहते हो, गाय अपनी माता है, तैतीस करोड़ देवताओं की देवी कहते हैं, जिसकी हम पूजा करते हैं, उस अबोल प्राणी पे हमारे दूध के कारण, उसकी डिमांड के कारण, उस गैया पे भले हार्मोन के इंजेक्शन दिए जाए, लेकिन उतने से नहीं ये लोग थम जाते हैं, उसके ऊपर बलात्कार करवाते हैं और उसे ज़बरदस्ती माँ बनवाते हैं ताकि वो दूध दे। उसका बछड़ा जब उसके पास ले जाए, उसका आंचल मुंह में लेता है, तब माँ दूध देना शुरू करती है। जैसे ही वो दूध देना शुरू करती है, बच्चा पीता है, बच्चे को खींच के दूर लिया जाता है, उसके मुंह में डूचा, उसके हाथ पैर बांधे दिए जाते हैं, क्योंकि वो अबोल है। वो माँ के आंसू आपने नहीं देखे। वो अबोल है, लेकिन वो रोती है क्योंकि उसके बच्चे को ले जा रहे हैं और उसका दूध किसी और के लिए वहाँ पे मशीन लग जाता है आंचल पे। सीधा बछड़े को हटा के वहाँ चारों आंचल पे मशीन लगा के सीधा मशीन चालू करके पूरा दूध निचोड़ देते हैं।
ऑक्सीटोसिन देते हैं ना तो सारा दूध निचोड़ देते हैं, पूरा नस में जो बहता है वो भी उसका चला आता है। कभी-कभी तो ये लोग आंचल से मशीन निकालना भी भूल जाते हैं और शाम को जब दोबारा दूध लेने जाए ना, तब तक वो मशीन आंचल पे रहता है। सोचिए क्या होता होगा जब आपका बच्चा दूध पीता है, उसे दांत आता है और जब थोड़ा सा कभी बाइट कर लेता है, हमारी कैसी चीख निकल जाती, हर माँ को पता है। उस गैया का क्या होता होगा जिसके आंचल पे पूरे दिन मशीन लगा है। भले उसे खाने का देते हैं लेकिन नीचे अगर दर्द है तो वो कैसे खा पाएगी। और शाम को फिर वक्त हुआ, बोले मशीन लगाया है, सीधा चालू कर देंगे मशीन और फिर से पूरा दूध निचोड़ देंगे। फिर वो मशीन खींच लेते हैं, लेकिन मशीन टाइट होता है, खींचते हैं, पूरा दिन रहा है, उस आंचल पे सूजन आ जाती है। और जब मशीन खींचते हैं तो उस पे जैसे हम खुजलाते हैं कैसे नासुर बन जाते हैं, वैसे नासुर उसके आंचल में बन जाते हैं और वहाँ से उसको भी खून निकलता है। ऑक्सीटोसिन की वजह से वो नासुर तो आज नहीं तो कल, रोज दिन में दो एक बार तो ऐसा होता ही है कि ये लोग मशीन छोड़ देते हैं या कभी भी ऐसे खींच लेते हैं तो उसको दर्द होता है, उसको पस हो जाता है उसके आंचल में, वो ऑक्सीटोसिन के इंजेक्शन की वजह से। और वो पस जब आप चाहो ना तो जिसके आंचल बड़े हैं वहाँ पे गाय के लिए चारा लेके जाइए, एक सुई लेके जाइए, एक कटोरा लेके जाइए या कोई भी एक बर्तन लेके जाइए, उसको चारा लगा के सुई मार के आप जो भी लिक्विड आए वो आप अपने बर्तन में लीजिए और पैथोलॉजी में आप टेस्ट करवाए क्या है। पहले उसमें पस आता है, उसमें खून भी आता है, दूध भी आता है, सब कुछ मिक्स आता है और वो जाता है डेयरी में। पेस्चुराइज ये पस भी होता है लेकिन अंदर ही रहता है। परदेश जाए तो पता चले, उसका जो दूध का कैन या पैकेट आता है ना, उसके ऊपर लिखा होता है स्पष्ट 25% पस सेल, 35% पस सेल, परदेश में ऐसा लिखा होता है। अगर यहाँ पे टेस्ट करवाओ ना, दूध की जांच करवाओ ना, तो 70% पस सेल आए। दूध से ज्यादा पस है।
अब जब आप अपने लाडले को पिलाते हो तो ये मत सोचना कि आप दूध पिला रहे हो, पस पिला रहे हो, खून पिला रहे हो। फिर कैंसर नहीं होगा तो होगा क्या? क्योंकि वो ऑक्सीटोसिन, वो स्टीरोइड दूध के जरिए आपके पेट में भी जा रहा है ना। फिर तो तूने मेरा दूध पिया है तो बिल्कुल मेरे जैसा है। ये ओबेसिटी आई कहाँ से? चीज़, बटर, पनीर, दूध, दूध की बनावट से। ये दूध कभी नहीं पीना चाहिए। हाँ, आप एक गाय को पालते हो, उसको हरा घास चारा खिलाते हो, कपास का खल नहीं खिलाते हो। मेरी एक एक बात नोट करना, जो कपासिया का खल खाती है, खोड़ खाती है, वो कैंसर है, डायरेक्ट कैंसर है। कपासिया तेल जो बाहर में तले भुने नाश्ते मिलते हैं बाहर, वो भी कैंसर करते हैं। कपासिया तेल बहुत नुकसानदेह है, उतना ही नुकसानदेह रिफाइंड ऑयल है जो आप मार्केट में बिकने वाला खाते हो। तेल कच्ची घानी का खाना चाहिए। भले आपके देश में जो पकता है तिल, मूंगफली, हम तो वही खाते हैं क्योंकि हमारे देश में वो पकता है। ये तिली का तेल है, प्योर, लकड़े की घानी में खुद निकाला हुआ। इसको आप एक चम्मच रोज़ाना किसी में कच्चा डाल के खाओगे ना तो आर्थराइटिस चला जाएगा। इतना पावर रहता है इसमें, लेकिन सच्चा मिले तो ना। हम तो मार्केट से लाते हैं, क्या पता उसमें क्या मिक्सिंग है। तो दूध में भी ऐसा ही है, आप जितनी अपनी डिमांड बढ़ाते हो उतनी अंदर मिक्सिंग होती रहती है और आप तक पहुंचती है। आज हर घर में डायबिटीज और हर कुटुंब में कैंसर है। सोचो आप, हर घर में डायबिटीज और हर कुटुंब यानी हर परिवार में किसी एक को कैंसर है। कहीं मैं गलत हूं तो आप बताइए, लेकिन ये हार्श रियलिटी है। आज बाप के कंधे पे बेटे की अर्थी जाती है। कितनी दर्दनाक बात है ये। आज का खान पान अगर नहीं सुधारा तो 2025 तक पैदा होने वाले हर बच्चे को डायबिटीज और हर घर में कैंसर आएगा, ऐसा कहना WHO का है।
डब्ल्यू एच ओ सब जानते हैं ना, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, उसके नोबेल पारितोषिक विजेता जापान के डॉक्टर योशिनरी ओसुमी और अमेरिका के डॉक्टर विलियम डेविस, दोनों नोबेल पारितोषिक विजेता डॉक्टर हैं। इन्होंने ये भविष्य किया है कि 2025 तक ये रेशियो अलग हो जाएगा। आज आप देखते हो ना, डायबिटीज़ तो कितना बढ़ रहा है, कुछ भी नहीं होता, चेक करवाने जाए और शुगर निकले। क्यों? आपने कोई ऐसे कर्म नहीं किए हैं, लेकिन आपका खान पान ऐसा है। पराई माँ का दूध अगर बंद कर दोगे, वीगन डाइट फॉलो करोगे, तो आपके परिवार में दवाइयाँ आएगी ही नहीं। डेयरी, बेकरी और गेहूं, तीन चीज़ें बंद कर दो, फिर देखो, क्योंकि डेयरी गई यानी दूध और दूध से बनी चीज़ें गई तो हार्ट अटैक कैसे आएगा? नहीं आएगा। ब्लड प्रेशर कैसे बढ़ेगा? बढ़ेगा ही नहीं, क्योंकि आप तेल घी चिकनाई अगर पेट में डालते ही नहीं हो तो फिर आपका ब्लड प्रेशर नॉर्मल रहेगा। घी तेल चिकनाई, साथ में बहुत तेज मिर्ची भी बंद। हरी मिर्ची डाल सकते हैं एक दो, लेकिन हो सके उतना तीखा कम कर दे। ये आपको एसिडिटी केवल उत्पन्न नहीं करते हैं, ये आपको काफ़ी बीमारी भी देते हैं। तो हरी मिर्ची आप डाल सकते हैं अपने सब्जी में या किसी में भी दाल में आप डालना चाहे, लेकिन लाल मिर्ची का उपयोग कम मात्रा में करें, हो सके तो ना करें, और करे तो बहुत कम मात्रा में, और खाए तो कश्मीरी मिर्च, तीखी वाली नहीं, भले महंगी आती है 600-700 रुपया केजी, एकदम रेड आती है, साल भर में 500 ग्राम या ज़्यादा आप लोगे तो वन केजी काफ़ी है। आपको अगर चाहिए तो चुटकी भर डाल सकते, लेकिन ना डालो तो ज़्यादा अच्छा है। अगर ये दूध हम बंद करते हैं तो बाकी सब चीज़ें तो अपने आप बंद हो जाएगी। अब ऐसा दूध जिसमें पस सेल ज़्यादा है, अगर वो आप पियोगे, उससे बनी चाय पियोगे तो आप बीमार नहीं होंगे? होंगे ना? तो इतना जानने के बावजूद आपकी माता पे इतना अत्याचार होता है, ये जानने के बावजूद आप अपने घर में दूध के पतीले भरोगे? अब अपने लाडले को, अपनी लाडली को पिलाओगे? उसी से हार्मोन इम्बैलेंस हो जाते हैं। अपना दूध ज़ीरो फैट, हम्म, कि आपका बच्चा स्वस्थ रहे। ऊपर का दूध चालू किया कि सर्दी खांसी जुकाम शुरू हो गए। छः महीने की उम्र से ऊपर का दूध, ये सब शुरू हो गया। हार्मोन इम्बैलेंस, क्योंकि गाय और भैंस का बछड़ा तीन साल में पुख्त हो जाता है, उसका दूध पी के बच्चा जन्म देने के लायक हो जाता है। और हमारा बच्चा अठारह साल में पुख्त होता है और इक्कीस साल में शादी होती है और फिर वो बाप और माँ बनने के लायक होते हैं। तो उसको आप गाय और भैंस का दूध पिलाओगे तो उसके हार्मोन चेंज नहीं हो जाएँगे, उसमें विकृति नहीं आएगी। फिर ये दिल्ली में रेप केस होते हैं, ऐसा थोड़ा ना है, गाँव के बाहर नहीं आते हैं, बाकी गाँव में भी ऐसा ही होता है। हमें पता है ये विकृति कहाँ पे जा पहुँची है, क्योंकि जैसी अपना भोजन है वैसी सोच हो जाएगी। ऐसे हार्मोन वाला दूध पियोगे तो आपके हार्मोन भी चेंज होने ही वाले हैं। फिर देखिए ना आजकल की बेटियों को पीसीओडी का प्रॉब्लम सबसे ज़्यादा है। वक्त पे पीरियड पे नहीं होती है, पीरियड में होती है तो या तो ज़्यादा ब्लीडिंग जाता है या ब्लीडिंग ही नहीं होता है, टैबलेट लेके पीरियड में होना पड़ता है। कुदरती तरीका किसी का रहा ही नहीं है, क्योंकि भोजन ही कुदरती नहीं है। आज की बेटियाँ पढ़ लिख के बहुत आगे जाती है, लेकिन स्वास्थ्य खो के बाहर जाती है तो क्या खाती है? ज़्यादातर ब्रेड, बर्गर और पिज़्ज़ा है, नरक के वीज़ा। इसको मत खाइए, ये चीज़ खाने जैसी नहीं है। दूध का टॉपिक तो पूरा हुआ कि दूध तो डेंजरस है। आप सोचोगे चीज़ तो बहुत अच्छी लगती है और बहुत अच्छी है, तो क्या हम पनीर की सब्जी नहीं खा सकते, हम चीज़ नहीं खा सकते? तो चीज़ कैसे बनती है पता है? बिगड़े हुए दूध से पनीर बनता है, और जो जिसको बिगड़ने की तैयारी है उससे चीज़ बनता है। और केवल दूध से थोड़े ना बनता है। आपकी डिमांड जब इतनी है, इतने बड़े बड़े चीज़ के पैकेट लाके जो घर में रखते हो, और फिर अपने बेटे को पता नहीं ये चीज़ पराठा और फिर किसी भी चीज़ में ऊपर चीज़ डाल के दे देते हैं। मैंने कई माताओं को देखा है, सुबह में बच्चा जब स्कूल जाता है ना, सैंडविच बना के ऊपर ढेर सारी से वो चीज़ डाल के दे देते हैं। सोचते हैं मैंने मेरे बच्चे को चीज़ ब्रेड दिया।
हाँ, और बहुत गर्व करते हैं। जहर दिया ये नहीं सोचते हैं। अपने राज दुलारे को जहर दे रहे हो, स्लो पॉइजन। ये चीज बनने का तरीका जानोगे ना तो कभी नहीं छुओगे। कैसे बनता है? केवल दूध से नहीं बनता है। गाय को जबरदस्ती माँ बनाया जाता है तो हर बछड़ा अगर जिएगा तो दूध तो गाय का सारा पी जाएगा। तो वो लोग क्या करते हैं? कत्ल खाने कितने चल रहे पता है आपको? इंडिया लार्जेस्ट, सबसे लार्जेस्ट अपना ये है बीफ यहाँ से भेजने में सबसे आगे है, एक्सपोर्टर है इंडिया। सबसे ज़्यादा गौ मांस यहाँ से जाता है। ये गाय के बछड़े को जब वो अपनी माँ के दूध के लिए तड़पता है, चिल्लाता है, उसकी माँ भी जब उसको दूध देने के लिए ऐसे तड़पती है, तब उसके बच्चे को क्या किया जाता है? कत्ल खाने ले जाते हैं। छोटे से बच्चे को कत्ल खाने ले जाते, सीधा नहीं मारते हैं। उसका जठर होता है ना, जठर जानते हो आप, पेनक्रियास, वहां पे सलिया डालते हैं और उससे रेनेट नाम का तत्व खींच लेते हैं। वो रेनेट में से चीज बनाते हैं और फिर उसका सलिया डाला, वो तो मरने ही वाला है, उसमें से रेनेट निकाल लिया, फिर उसके उसका बीफ बेचते हैं, केवल हमारी डिमांड के कारण। अब ऐसा चीज अपने बच्चे को खिलाना चाहिए जो सच में गाय के बछड़े को मार के बनाया जाता है, क्योंकि इतना उसके पास दूध ही नहीं है, बनाएंगे कैसे? दूध और नारियल पानी दो चीज ऐसी है जो डायरेक्ट ली जाती है आंचल से। दूध यानी आंचल से सीधा। क्या आप अपने बच्चे के लिए बॉटल में निकाल के जाते हो? ऑफिस जाते हो तो छह महीना सरकार भी छुट्टी देती है कि अपने बच्चे को पालो और पोसो। छह महीने के बाद उसे ऊपर की शुरुआत होती है तो फिर उसकी माँ की जॉब भी शुरू होती है। लेकिन जिस बच्चे को पैदा करते हो उसको अगर पालने की ताकत नहीं है तो क्यों पैदा करते हो?
केवल एक जख्म मिटाने के लिए कि आप बांझ नहीं हो। एक बच्चा पैदा कर लिया तो क्या आपको ताज मिल गया? बच्चा पैदा करना, उसका सही तरीके से पालन पोषण करना और वो कभी बीमार ना हो, एक स्वस्थ बच्चे को जन्म देना, तभी आप पूर्ण माँ बन सकते हैं। उसके अलावा आप उस बच्चे के दोषी हो जिसको आपने रोग देने के लिए पैदा किया है। अपने स्वार्थ के खातिर, अपना वंश चलाने के लिए अपने अंश को हम जाने अनजाने में गलत चीज खिला के मारते हैं। ये चीजें मत खिलाओ। पनीर, पनीर की सब्जी आपके बच्चे को बहुत अच्छी लगती है, तो थोड़े ना एक ही पनीर बना सकते हैं। सोया का टोफू मिलता है ना, वो लाके वो पनीर जैसा ही लगता है, मसाला टोफू, आप उसका सब्जी बना के खिलाए ना, बहुत हेल्दी है। सुपरमार्केट में तो मिल ही जाता है। तो सोया का टोफू लाके बना के खिलाए, कौन मना करता है। लेकिन ये पनीर बिगड़े हुए दूध से बनता है। आपको लगता है कि आप अपने बच्चे को कुछ हेल्दी डाइट दे रहे हो, हेल्दी नहीं दे रहे हो, उसको स्लो पॉइजन दे रहे हो। ये चीज़ें मत खिलाओ। आप पराई माँ का दूध यानी मांसाहार दे रहे हो अपने बच्चे को, क्योंकि किसी के बछड़े का छीन के आप दे रहे हो। इतना मांसाहार क्यों नहीं देना चाहिए। आपका सवाल आएगा कि जिस बच्चे को जन्म देके अगर माँ चली गई है तो उस बच्चे को हम बड़ा कैसे करें, कौन सा दूध दे, क्या करे, जन्म देते ही मर गई है तो क्या करे। तो उस वक्त आप किसी और माता का, यानी कि जिसको बच्चा अभी पैदा हुआ है, अगर वो दूध पिलाने के लिए तैयार है तो पहले हम उसको प्रीफर करते हैं कि हम उसका दूध लें। लेकिन फिर भी कोई भी रास्ता न बचे आपके लिए, तो मैं बोलना तो नहीं चाहती हूँ, लेकिन ज़बरदस्ती बोल रही हूँ कि आप उसे काली वाली बकरी का दूध दे सकते हैं, गरम करके, ठंडा करके।
लेकिन केवल दो तीन महीना, उसके बाद नहीं। फिर आप ये मत समझना कि बकरी का दूध आप उसे हमेशा पिला सकते हैं। जब तक उसको आवश्यकता है तब तक, क्योंकि बकरी केवल हरी वनस्पति खाती है। ये सही तो नहीं है। माँ का दूध से उत्तम और कुछ भी और कोई भी दूध नहीं होता है। उससे भी बच्चा कभी कभार बीमार तो होगा, लेकिन जब ऑप्शन ही नहीं बचे तो क्या करे? तो उसके लिए मैं ज़बरदस्ती बताती हूँ, हमारे गुरुजी तो मना ही करते हैं, बोले कोई भी पराई माँ का दूध नहीं यानी नहीं, चाहे आप फिर उसे नारियल का दूध पिलाओ, बादाम का दूध पिलाओ, या फिर हेज़लनट, ये ब्राज़ील का है, काबुली चने जैसा दिखता है, केवल पंद्रह पीस एक जने के लिए, बड़ों के लिए, बच्चे के लिए, लेकिन बिल्कुल छोटे बच्चे के लिए नहीं, कम, पंद्रह दाने, इससे पूरी रेस्पिरेटरी सिस्टम पावरफुल होती है। हेज़लनट मिल्क करके गूगल में डालोगे ना, सब कुछ मिल जाएगा। मैं ना ज़्यादा वक्त इसमें नहीं गंवाऊंगी। हर चीज़ के ऑप्शन है, लेकिन आपको लेने पड़ेंगे। आपको अगर कैल्शियम चाहिए तो कौन कहता है कि दूध में कैल्शियम है? दूध पीने से तो ऑस्टियोपोरोसिस होता है, हड्डियों की बीमारी होती है। दूध में कैल्शियम है ही नहीं। दूध में तो हम कहते हैं ना कि रोग बसे हैं, उसमें ही पित्त, कफ और वायु, ये तीनों दोष समा चुके हैं। ऐसा दूध अपने बच्चे को कभी ना दे। ऑप्शन हमने आपको सिखा दिए हैं कैसे निकालना। ये हेज़लनट मिल्क और आलमंड मिल्क बहुत इजी है। नारियल का दूध रोज नारियल फोड़ना निकालना थोड़ा तकलीफ वाला काम है, लेकिन इतना भी तकलीफ नहीं है क्योंकि हम हिंदुस्तान में रहते हैं। हिंदुस्तान में तो हमारे पास कोई ना कोई हेल्पर होता ही है। सुबह में गाड़ी साफ करने आता है ना, उसको भी पचास रुपये ज़्यादा दे दोगे तो आज सोमवार है, शिव जी का नाम लेके एक नारियल फोड़ दो, तो वो फोड़ के अंदर से निकाल के जाएगा, पानी आपको दे के आप अपने बच्चे को ताज़ा ताज़ा पानी पिला दीजिए। क्योंकि नारियल पानी कभी रखना नहीं चाहिए, गन्ने का रस कभी रखना नहीं चाहिए, और माँ का दूध डायरेक्ट आंचल से पीना चाहिए। इसको कभी बर्तन में निकाल के रखो ना, तुरंत बैक्टीरिया हो जाते हैं। ये तीनों चीज़ें ऐसी है कि इसको आप रख नहीं सकते हो, रखा तो वो बैक्टीरिया पैदा करेंगे और आप बीमार होंगे।
तो ये चीज़ें आपको डायरेक्ट लेनी है। अब अपने बच्चे का पालन पोषण, हम्म, क्या खिलाओगे क्या पिलाओगे, जब स्कूल भेजते हो तो क्या करोगे? तो सुबह में खाया कि नहीं ये नहीं देखने का, थोड़ा जल्दी उठाओ, गया कि नहीं ये देखो, वॉशरूम गया कि नहीं वो देखो, वरना अपने घर में बाथरूम में एनिमा पॉट होना ही चाहिए। सिंपल प्लेन वाटर का एनिमा देने में कितनी देर लगती है, उसकी बस छूट जाए भले छूट जाए, खुद छोड़ने चले जाना, लेकिन पेट साफ करके ही बच्चा जाना चाहिए। बच्चे को रोज एनिमा की आदत नहीं डालनी है, ध्यान रखे। बच्चे को शाम का भोजन ही ऐसा देना है कि सुबह उसको खुद ही कॉल आए और खुद ही उठ जाए। रोजाना उसे सहजन की फली जो आती है ना, ड्रमस्टिक, सिंगी जिसको सिंगी बोलते हैं, उसमें बहुत कैल्शियम है, उसको उबाल दो और रोज़ अपने बच्चे को उसका पानी पिलाओ और सिंगी चूसने का सिखाओ। अगर चूसते नहीं है तो उसके दो बॉईल होने से पार्ट हो जाते हैं, पकड़ के चम्मच से ऐसे खींच लो, उसका सूप बना लो, ब्लेंडर घुमा के छान के, उसमें तड़का नहीं देना है, बस ये सब निकला, हल्का सा गरम किया, उसमें आप धनिया पाउडर, काली मिर्च, जीरा पाउडर, काला नमक और सेंधा नमक, जरा सा अदरक डाल दीजिए, लहसुन पसंद है थोड़ा लहसुन घीस के डाल दीजिए। पीने के वक्त आप उसमें नींबू डाल दीजिए, कितना टेस्टी लगता है। बच्चे आराम से सूप पीना सीख जाएंगे और इससे पेट भी सुबह में बहुत अच्छे से साफ होगा। सारी सब्जियां खिलाए, हरी सब्जियां जो भी सीजनल आती है, सारी सब्जियां अपने बच्चों को खाने की आदत डाले। लेकिन सब्जियां जो आप पंजाबी तरीके से बनाते हो, टमाटर को भून भून के बनाते हो, ये बहुत गलत है, क्योंकि ये भुने हुए टमाटर से arthritis, knee replacement, psoriasis, eczema, skin disease, बालों का झड़ना, अकारण छोटी उम्र में आंखों में नंबर आना, यानी कि विजन कम होना, बालों का झड़ना, डेंड्रफ होना, ये सब कुछ उबले हुए टमाटर की देन है। टमाटर को कभी उबाला नहीं जाता है।
उसको आप सलाद के स्वरूप में कितना भी खाइए, उसको कद्दू क्रश करके उसकी प्यूरी बना के आप सब्जी में गैस बंद करके ऊपर से डाल सकते हैं, लेकिन टमाटर को कभी भी आंच पे मत चढ़ाइए, क्योंकि वो आंच पे चढ़ाने के बाद उसकी तासीर बदल जाती है, वो हार्पिक बन जाता है, टॉयलेट क्लीनर, जो आप अपने बच्चे को केचप खिलाते हो ना पराठे के साथ। सब्जी नहीं खाता है, चलो कोई बात नहीं, ये ले बेटा केचप और पराठा खा लो, कहते हो ना, वो केचप बहुत नुकसानदेह, और वो भी बाहर का, उसमें तो सड़े हुए टमाटर डालते हैं, कहाँ क्वालिटी देखी जाती है, उसमें तो कलर और फ्रेगरेंस वही सब डालते हैं। अपने घर में बनाना है तो बना सकते हैं आप, लेकिन हो सके तो कच्चा ही बनाए। तीन टमाटर ले ले, प्याज खाते हैं तो एक प्याज डाल दे, थोड़ी सी पिंड खजूर डाल दे या गुड़ जरा सा डाल दे, नींबू डाल दे। टमाटर में कौन सी फ्रेगरेंस अच्छी लगती है? दालचीनी की, तो जरा सी दालचीनी, काली मिर्च, सेंधा नमक, काला नमक और जीरा पाउडर पीस दो। ऑनियन गार्लिक वाला केचप चाहिए तो ऑनियन डा ऑनियन तो डालिए, गार्लिक भी डाल दो, जरा सा अदरक डाल दो और उसको पीस दो। उसको थिक बनाना है, जरा सा बीटरूट का टुकड़ा डाल दो, कलर भी एकदम रेड आ जाएगा और मस्त फ्रीज में ठंडा करके आप उसको केचप की तरह खिला सकते हैं ना अपने बच्चे को। है चटनी, लेकिन आप उसे केचप बोलिए। ऐसा है, बच्चा अगर नहीं मानता है तो केचप की बोतल में भर दीजिए ना खाली करके। केचप की बोतल एक संभाल के रखने की। बच्चों को ना केवल आंख होती है, ये चलता ही नहीं है। बस फर्स्ट क्लास केचप की बोतल है, उसमें ये भर के फ्रिज में रख दीजिए और कुछ भी समझा बुझा के उसे खिला दीजिए, बातों में उलझा के। फिर उसे जब उसका टेस्ट अच्छा लगने लगेगा ना, तब वो भी बोलेगा, माँ वो कल केचप दिया था वो दो ना। भले ना कितना भी खाए, क्योंकि उससे तो कृमि मिटते हैं। आप जो टमाटर की चटनी बनाते हो या टमाटर का जूस पिलाते हो अपने बच्चे को, तो उससे कृमि मिटते हैं और पेट अच्छे से साफ होता है। तो ऐसी हेल्दी चीज़ खिलानी चाहिए ना। ऐसे आप केचप खिलाओ, लेकिन गर्म किया हुआ टमाटर टॉयलेट क्लीनर है, कभी भी टमाटर को गर्म ना करें। रिफाइंड ऑयल भूल से भी ना खिलाए, क्योंकि वो भी कैंसर को न्योता देता है। उसमें थर्टी परसेंट पाम तेल मिक्स है। आपको जांच करनी है तो आप जब बाहर से तेल लाते हैं उसे गर्म करते हैं, फिर वो तेल अगर आपने उसमें कुछ तला और बच गया और ठंडा रह गया, आपने उसको साइड में रख दिया और फिर आप उसका रीयूज़ करते हैं दोबारा, तो ज़रा आप लाइट में ऐसे करके देखना, उसमें एक ग्रीनिश लाइन होगी, तेल गाढ़ा हो गया होगा, वो है पाम तेल। क्योंकि थर्टी परसेंट मिला, मिलावट की छूट तो सरकार ने दे रखी है, तो अब वो थर्टी मिलाते हैं कि फिफ्टी मिलाते हैं हमें क्या पता। तो रिफाइंड तेल से हेल्थ भी बढ़ती है और कोलेस्ट्रॉल भी बढ़ता है। तो कच्ची घानी का केवल फिल्टर्ड ऑयल खाए और खिलाए, चाहे मूंगफली का हो, चाहे तिली का हो, चाहे कोकोनट हो, बादाम का हो। हम तो खुद अपनी लकड़े की घानी में तिली का और मूंगफली का, नारियल का, बादाम का सब निकालते हैं, तो हम तो वही तेल खाते हैं, तो हमारा कोलेस्ट्रॉल नहीं बढ़ता है। लेकिन सब्जी बनाने की तरीका भी अलग है, क्योंकि हम जो अकेले तेल में डीप फ्राई करके जो सब्जी बनाते हैं ना, वो डायरेक्ट कोलेस्ट्रॉल है, बाईपास को न्योता है, ब्लड प्रेशर को न्योता है। अकेले तेल में कभी सब्जी ना पकाए, भिंडी के अलावा। भिंडी के अलावा हर सब्जी में आप थोड़ा सा पानी तो डाल ही सकते हो। कम तेल में केवल राई और जीरा फोड़ो ना, उतना ही तेल डालो, इतना सा बस। आपको अगर तड़के देने का शौक है तो, वरना तो उबली हुई सब्जी सबसे बेस्ट है, उसमें सब मसाले डाल दो, ग्रेवी डाल दो, मस्त सब्जी बनती है। लेकिन फिर भी आपको संतुष्टि नहीं होती है तो ऊपर से कच्चा तेल डालो, उसमें भी संतुष्टि नहीं होती है तो आप तड़का देते हो तो कम से कम मात्रा में, एक हाथ से सब्जी डाली और दूसरे हाथ से थोड़ा सा पानी तुरंत डाल दीजिए। उसको अकेले तेल में फ्राई मत होने दीजिए, क्योंकि जितना तेल गर्म होता है उतना ही कोलेस्ट्रॉल बढ़ाता है। ये है सच्ची नेचुरोपैथी। हो सके वहाँ तक मिट्टी के बर्तनों में खाना पकाए, क्योंकि उसमें न्यूट्रिशन वैल्यू 97% बनी रहती है। अभी तो मिट्टी के बर्तन सब जगह पे मिलते हैं, तो बहुत अच्छा बनता है उसमें। उसमें आप अगर अपने बच्चे को जौ का दलिया, बार्ली दलिया, ये है, केवल 10 पैकेट है, हम थोड़ा-थोड़ा ही लाए हैं। तो ये दलिया अगर आप इसको 3 घंटा भिगा देते हैं दोपहर को, और फिर जब बनाना है तब ढेर सारे वेजिटेबल, दलिया इतना है और वेजिटेबल, दलिया एक कटोरी है, वेजिटेबल 5 कटोरी है, गाजर है, फिर प्याज है, बैंगन, पत्ता गोभी, लौकी, आपके घर में जो भी सब्जियां पड़ी है ना सब आप डाल सकते हैं।
पीस यानी मटर है, आप जो भी है वेजिटेबल दलिया जो हम बनाते हैं ना, ढेर सारा वेजिटेबल आपके घर में जो भी पड़ा हो, भिंडी और करेले के अलावा दो सब्जी नहीं चाहिए, भिंडी और करोला करेला, क्योंकि वो पानी में भिंडी नहीं जाती है और करेले से कड़वा होता है। तो बस आप ढेर सारा वेजिटेबल डाल के ये मस्त मिट्टी की हांडी में आप अगर ये दलिया पकाओगे और उसके साथ नारियल के दूध की छाछ बना के लोगे, आपको किसी की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। शाम के वक्त जिसको भी भोजन करना है वो मिलेट की भी ऐसे ही, मिलेट को ओवरनाइट भिगाना पड़ता है, छः से आठ घंटा उसे भिगाना पड़ता है। वो डॉक्टर खादर वली में आप दे, वो श्री धान्य है मिलेट्स, अपने पुराने श्री धान्य जिसके ऊपर सेवन लेयर्स है, वो लेयर्स जो हमें फाइबर्स देते हैं, हमारे पेट को साफ भी करते हैं और काफ़ी लंबे आवर्स तक पेट को भरा रखते हैं। वो श्री धान्य अपने पुराने धान्य जो नहीं आते थे पहले के ज़माने में, चौलाई आप जो खाते थे, फिर जुआर, मक्का, बाजरा, उसका ही एक फॉर्म है लिटिल फॉर्म जो है, जो मिलेट्स कहलाए जाते हैं, और वो खाने में और पचने में दोनों में अच्छे हैं, क्योंकि उसके ऊपर सेवन लेयर्स है और उसमें फाइबर्स बहुत है। अहमदाबाद में तो हमारे इसके सेमिनार भी डॉक्टर खादर वली के होते हैं, one day seminar, two days seminar, फिर उसकी रेसिपी सिखाने के भी सेमिनार, उसका सब कुछ सिखाते हैं कि उसका उपमा कैसे बनाए, तो ये सब सिखाते हैं और यूट्यूब पे भी आपको मिल जाएगा। तो ऐसे आप हर चीज़, यहाँ तक कि पकोड़े भी इसके बनाते हैं, वो तो पकोड़े भी इसके बनाते हैं। ये जो आप सिस्टम करते हो, और आप कच्ची घानी का तेल अगर लाते हैं अपने घर में, मूंगफली का या तिली का, तो उसमें आप बारिश के मौसम में कभी कभार आपको अगर इच्छा होती है तो दाल वड़े भी खा सकते हैं। ऐसा नहीं है कि हम खाना सब कुछ बंद करवा देंगे, आपको साधु बना देंगे। हम्म, जब आप स्वस्थ हो जाओगे फिर आपको खाना मना नहीं है, लेकिन आज खाया कल तपश्चर्या, क्योंकि बैलेंस तो करना पड़ेगा ना। आज आप पेट भर के दाल वड़े खाओगे, पकोड़े खाओगे, तो कल क्या करना है? हाँ, अब समझ गए, कल देखो ये छोटा भी समझ गया कि कल उपवास करना है और ना रह पाओ तो रसाहार और साथ में एनिमा करना है। हाँ, क्योंकि अंदर कितने देर रखेंगे हम, निकालना तो पड़ेगा ना। तो रसाहार, फलाहार और एनिमा। तो खाने की हम आपको मना नहीं करेंगे। आप शादी में जाओगे तो थोड़े ना मेरे कहने पे आप रुक जाओगे, जरूर खाओगे, क्योंकि आप 500 रुपया 1000 रुपया जो भी चांदला करते हो तो वो वसूल करके आओगे ना। <laughs> हाँ, और इतना सारा दिखता है, कितनी सारी वैरायटीज होती है, अपने घर में थोड़े ना बनती है। अपने घर में तो दाल चावल सब्जी रोटी बस, मेहमान आए तो कुछ ऐसा मीठा वीठा बन गया चलो। लेकिन शादी में होती है उतनी चीजें थोड़े ना बनती है, तो उसमें तो फिर मन चला जाता है। तो क्या करने का, जब शादी में जाओ ना तब सुबह से शाम तक जब रिसेप्शन में जा रहे हो तब क्या करने का, रसाहार फलाहार और ग्रीन जूस ज्यादा पीने का, ताकि जो भर के आओ वो निकल जाए। और जब नहीं बेटा, जब शादी में जाते हैं ना तो थोड़ा पेट घर से भर के जाने का, समझ गए? कोई चीज घर से ऐसी खाने की खा के जाने की, एक एप्पल खा लो, दो केले खा लो, दो गिलास जूस पी के जाओ, कुछ भर के जाओ अंदर। एकदम खाली स्टमक लेके जाओगे ना तो वहां जाके टूट पड़ोगे। हमें ऐसा नहीं करना है। जहां भी जाते हैं पहले घर से भर के जाए, और वो भी अच्छी चीज है ना। ये नाश्ता वास्ता नहीं करेंगे, फ्रूट्स खा के जाएंगे, स्मूदी पी के जाएंगे, जूस पी के जाएंगे। पेट भरा हुआ है ना तो आप उसे विश करने अगर स्टेज पे भी जाना है ना तो तब तक आप रुक पाओगे। अगर लाइन भी है ना तो भी रुक पाओगे, वरना तो लाइन है तो चलो ना पहले हम खाना खा लेते हैं, अरे भाई लिपस्टिक चली जाएगी, खाना खा लोगे फिर फोटो में कैसे आएंगे। लेकिन पर्स में लिपस्टिक लेके आते हैं, <laughs> खाना खा के फिर लिपस्टिक लगा लेते हैं, मैंने देखा है ये। तो आप हो सके वहां तक अपना पेट भर के जाए, ताकि वहां का कचरा आप कम खाए। ग्रेवी वाली सब्जी ज्यादा मत खाना, क्योंकि ग्रेवी कितने दिन पुरानी है क्या पता उसमें क्या डाला है। पनीर वाली सब्जी छोड़ दे, जिसमें जिसमें आपको वहां पे तो लिखा होता है ना, ये डाला है ये डाला है, नहीं लिखा होता है वहां पे ये सब्जी, तो उसमें पनीर स्पष्ट लिखा होता है, पनीर भुर्जी या ऐसा कुछ लिखा होता है, पता नहीं। तो ऐसी सब्जी को ना ले। आपको अब पता है कि ये चीज इतनी गंदी है जिसमें चीज डली है, पनीर डला है, क्यों खाए?
हम जितना हो सके उतना तो संयम रखें। फिर आएगा आइसक्रीम, अब आपको कौन रोकेगा? हाँ, मन तो करेगा भाई, इंसान है जिसका स्वाद एक बार चख चुके हैं कैसे छोड़ पाएंगे। कोई बात नहीं, कभी कभार भूल कर सकते हैं, मनुष्य मात्र भूल के पात्र, लेकिन ये जानबूझ के किए जाने वाली भूल है। हाँ, लेकिन आज अगर एक आइसक्रीम खाओगे तो एक उपवास करोगे, लेकिन एक उपवास जो खाना खाया उसका भी तो करना पड़ेगा ना। तो फिर दो दिन फलाहार रसाहार पकवा भोजन बंद, शाम को भी पका नहीं खाओगे, और ना रहा जाए तो केवल पोहे बना के खा लेना, ओट्स बना के खा लेना, वेजिटेबल ओट्स, वेजिटेबल पोहे, हाँ, वेजिटेबल उपमा, ऐसी चीज़ें खाने की। फिर भारी चीज़ें नहीं खाने की। कभी सब्जी बना के ले ली, कभी किसी केवल सूप ले लिया, क्योंकि खाने की आदत जो लग गई है, व्यसन हो गया है पका हुआ खाने का, तो आप सूप और सब्जी से अपना पेट भरे, लेकिन दो दिन हो सके उतना संयम रखे और तीन दिन तक एनीमा करे, तब जाके निकाल पाओगे ये पकवा भोजन। तीन दिन तक एक एक बार एनीमा करना पड़ेगा। अगर कम खाते हो तो दो दिन या फिर एक दिन। अब हम जाते हैं अगले वाले स्टेप पे। अब आप दूध तो बंद कर दोगे ना? हाँ, है ना। दूध और दूध से बनी चीजें अपने बच्चों को मत खिलाइए, मैं बार बार कहूंगी। हाँ, चाय, आपको चाय पीनी है? नहीं पीनी है। चाय में तो निकोटीन है, टेनिन है, यहाँ पे काढ़ा कैसा लगता है? चाय पत्ती का पानी क्या करना है मालूम है? चाय पत्ती आपको अगर घर में पड़ी है ना तो उसको रखना, चाय पत्ते का पानी थोड़ा उबालना, फिर ठंडा हो जाए उसे छान लीजिए। मैं आपकी चाय वेस्ट नहीं जाने दूंगी। वो चाय पत्ती के पानी में ये दही शैम्पू मिला के बाल धोइए, आपके बाल का टोन इतना मस्त और इतने मस्त आपके बाल हो जाएंगे, पूछो ही मत। आपके बाल अगर झड़ रहे हैं तो ये रहा, ये ऑयल केवल स्काल्प में डालिए, गारंटी इसकी, क्योंकि ये जावेद हबीब में जाता है, हजार रुपये का बॉटल मिलता है, अपने यहाँ चार सौ रुपये का है, इतना सा ढाई सौ एम एल। केवल स्काल्प में डालो, आपके बाल झड़ने बंद हो जाएंगे, अच्छे भी बनने लगेंगे, लंबे भी होने लगेंगे। ये हम काफ़ी सालों से यूज़ करते हैं।
नारियल का दूध वो तो किचन में रोज निकालते हैं। नारियल को फोड़ने का, उसमें से गिरी को निकालने का, पानी है ना वो बच्चे को पिला देने का। उसमें दो ड्रॉप लेमन डाल के पिलाते हो तो बहुत अच्छा है, उससे गैस नहीं बनेगी। नारियल पानी में हमेशा दो ड्रॉप लेमन डालो ना तो नारियल पानी कभी गैस नहीं करेगा। लेकिन तुरंत पिलाओ, बस उसकी गिरी निकाल दो, उसको पतला काट दो ताकि आपके मिक्सी को कम तकलीफ हो, और उसको अच्छे से नल के नीचे छन्नी में डाल के धो लो, बहुत अच्छे से धोना। और फिर उसको आप धो के मिक्सी में डाल दीजिए, एक गिलास पानी डालिए और उसको पहले खूब पेस्ट बनाए। कैसे? बारीक चटनी की तरह, एकदम बारीक चटनी जैसा पेस्ट बन जाए। फिर आप उसमें क्या डालोगे? दूसरा एक गिलास पानी, क्योंकि नारियल तो बड़ा होता है तो आप नारियल के हिसाब से पानी डालना, क्योंकि आपको ताज़ा चाहिए, शक्ति चाहिए, गोल्ड चाहिए, मुझे नहीं पता है कौन सा दूध आपको चाहिए, गाढ़ा या पतला। तो उस हिसाब से आप उसको बहुत अच्छे से, उसको चन ज़्यादा करना पड़ेगा। और फिर उसकी छन्नी आती है, यहाँ पे शायद मिलती होगी, देखी नहीं है, इधर नीचे है। उसकी जो प्लास्टिक की छन्नी आती है, ऐसे कपड़े की तरह, नैपकिन की तरह ऐसे आती है, उसको हम छन्नी में पतीली में ऐसे बिछा देते हैं, उसमें डाल देते हैं और फिर ऐसे चारों तरफ से पकड़ के फिर ऐसे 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 करते हैं, फिर यूं निचोड़ देते हैं। फिर ये जो पल्प है ना बचा ना, वो दोबारा मिक्सी में डाल देते हैं। फिर उसमें दोबारा दो गिलास पानी डाल के फिर के फिर से खूब घुमाते हैं, फिर दोबारा छानते हैं। ये हुई छाछ। ये जो पतली निकली ना, उसमें ज़्यादा कोलेस्ट्रॉल नहीं है। उसमें आगे वाला दूध जरा सा मिला दिया और उसमें आप काला नमक, सेंधा नमक, जीरा पाउडर, मसाला छाछ चाहिए तो धनिया पुदीना कड़ी पत्ता डाल सकते हैं क्रश करने में, और बस नींबू का रस डाल दीजिए छान के, आपकी छाछ रेडी है। जरा सा चाट मसाला भी डाल सकते हैं, लेकिन चाट मसाला घर का बना हुआ चाहिए। हम अपने घर में बनाते हैं चाट मसाला, उसमें हम सेंधा नमक, काला नमक और आंवले का पाउडर और आमचूर डालते हैं। बाकी सब चीज़ें भी डालते हैं, अजवाइन और सब कुछ, हींग वगैरह। लेकिन बाहर जो चाट मसाला मिलता है ना, उसमें तो नींबू के फूल, साइट्रिक एसिड जानते हो ना, जो अपने हाथों को फाड़ देता है, वो नींबू के फूल डाले होते हैं बाहर के चाट मसाले में, और उसमें आयोडाइज नमक डालते हैं। आयोडाइज नमक से क्या होता है? ब्लड प्रेशर। ब्लड प्रेशर जब हाई होता है तो क्या होता है, आप एक छोटी सी गोली खाते हो, आप सोचते हो कि मैं तो बीपी की केवल एक छोटी सी गोली खाती हूँ, लेकिन ये छोटी सी गोली अंदर कितना तूफान मचाती है, आपके हार्ट के पंपिंग को कम करती है, आपका हार्ट ब्रॉड करती है और आपको बाईपास तक ले जाती है। ये हा, ये बीपी की छोटी सी गोली, गोली नहीं चाहिए, रॉ डाइट पे आ जाओ, एनीमा करोगे आपका बीपी चला जाएगा। और वन टाइम कच्चा और वन टाइम पकवा भोजन, उसमें डेयरी, बेकरी और गेहूं बंद, आपका बीपी डायबिटीज कभी वापस नहीं आएगा। गारंटी के साथ कहते हैं, कितनों के गए हैं। लेकिन शुरुआत में तपश्चर्या करनी पड़ेगी। तो ये चाट मसाला भी है इधर घर का बना, थोड़े थोड़े पैकेट आज इधर ही लगाए हैं, क्योंकि जिनको भी चाहिए वो आप ये भैया से आप बोल देना और ले लेना। तो ऐसी चीज़ें आप घर की बनाई, चाट मसाला भी थोड़ा सा छाछ में डालते हैं तो बहुत अच्छा लगता है। और ये छाछ दो दिनों तक रहती है। नारियल के दूध, नारियल का दूध चाहे चाहे रहे ना रहे, लेकिन छाछ रहेगी, क्योंकि उसमें नींबू यानी प्रिजर्वेटिव आ गया तो वो टिकेगा। हम तो उसकी कढ़ी भी बनाते हैं उबाल के, केवल उसको घुमाना है, उसको छोड़ना नहीं है कि जिसका भी आटा डाले आप, और फिर जरा सा उसको उबाल दे, फिर उसका गैस बंद करके ऊपर से हल्का सा तड़का दे दीजिए, तो मस्त कढ़ी बनती है खिचड़ी के साथ। वेजिटेबल कढ़ी हम नारियल के दूध की ही बनाते हैं। तो वैसे आपको उसका दूध निकालना है, बहुत आसान है, दो बार छानना है बस, दो बार पीसना है। और जो आपने एक बार दूध निकाला, एक बार निचोड़ा, उसको आप रख दीजिए साइड में, दोबारा पीसो तब तक रहने दीजिए। फिर आप उसको उठा के बिना हिलाए ऊपर ऊपर से दूसरी छन्नी जो अपनी स्टील की होती है उसमें छानिए, तो जो ऊपर का ब्राउन वाला उसका छिलका है ना, वो पार्ट पूरा इतना सा नीचे रह जाएगा और आपका एकदम वाइट दूध निकल जाएगा। हो गया। उसका आइसक्रीम भी बनता है, हम आपको आइसक्रीम से वंचित नहीं रखेंगे। नारियल का दूध रोज सुबह में हम तो एक नारियल का, केरालियन नारियल का निकालते हैं, बड़ा नारियल का, उसमें ही हम अपने बच्चों के लिए सीजनल एक स्मूदी बनाते हैं। अभी मैंगो का सीज़न है ना, तो मैंगो काट के अंदर डाल देते हैं और क्रश कर देते हैं, तो मस्त थिक मैंगो शेक तैयार हो गया, मस्त थिक मैंगो शेक तैयार हो गया। फिर बच्चे जब स्कूल से आए तब तक हम स्कूल में रख, सॉरी फ्रीज में रखते हैं। वो हल्का सा ठंडा हो जाए, जब बच्चा आता है मस्त कांच के बाउल में सजा के उसके अंदर केला, apple, mango, sunflower seed, pumpkin seed, watermelon seed.
ये सीड, ये सभी है इधर। ये बहुत फ़ायदा करते हैं, ये हड्डियाँ मजबूत करते हैं बच्चों की, हमारी भी, और इसमें कैल्शियम भी प्रचुर मात्रा में है। ये संत लोग खाते हैं कद्दू के बीज। ये ड्राई फ्रूट के, ड्राई फ्रूट से भी ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। ड्राई फ्रूट इतने इफ़ेक्टिव नहीं है, ये इफ़ेक्टिव। इसका आप मुखवास भी बना के पूरा दिन खा सकते हैं। तो ये है सारे सीड्स, जो वाटरमेलन सीड है वो आप अपने मुखवास में, आप किसी भी चीज़ को सजाने में, आप मस्त ये मैंगो शेक में ऊपर सजा के अपने बच्चे को वो सजावट देखेगा। फिर अंदर कुछ भी है, किसका दूध है उसे कहाँ पता है। वो कोकोनट मिल्क वाला बहुत अच्छा लगेगा। और अगर आपको मीठापन चाहिए थोड़ा शहद डाल दो, हो गया ना आपका मीठा शेक। खजूर अंजीर का शेक, बनाना का शेक, अलग अलग, पपीता का शेक। कल आपने इधर पिया था वो था पाइनएप्पल का शेक, पाइनएप्पल की स्मूदी थी ना, वो भी नारियल का दूध डाल के थी। किसी भी चीज़ में कुछ ना हो तो फ्रूट सलाद तो बना सकते हो ना। नहीं उबालना क्यों है आपको? हाँ कढ़ी बना सकते हैं आप, कढ़ी बना सकते हैं, लेकिन हर चीज़ को उबालिए मत, क्योंकि हम कढ़ी में तो चलो वो पतला वाला दूध भी डालते हैं ना, पीछे वाला जा, वो आगे वाला पे एक नंबर वाला दूध कम डालते हैं। लेकिन अगर आप ये दूध को ज़्यादा उबालोगे तो कोलेस्ट्रॉल बनेगा, क्योंकि नारियल में भी तेल है। उबालो तो बनेगा, कच्चे से नहीं बनता है। जो चीज़ उबला उसका सत्व तत्व नष्ट हो गया। हाँ, कच्चा नारियल आप किशमिश के साथ खाओ, खजूर के साथ खाओ, कितना हेल्दी। मैं अपने बच्चे को स्कूल में यही देती हूँ, नारियल की एक गिरी सुबह में फोड़ के निकाल के धो के दे देती हूँ और खजूर रख देती हूँ, वो खा लेता है। कभी भुने हुए चने जो सेके हुए नहीं आते, वो चने और गुड़ रख देते हैं। लेकिन वो दो बोतल तो जूस की ले जाता है, एक है नींबू पानी और दूसरा है संतरे का जूस, मौसम्बी का जूस। कुछ ना मिले तो वो जो भी अपने घर में फ्रूट पड़ा है उसका जूस निकाल देते हैं। 500-500 एम एल की दो बोतल हॉट एंड कूल बोतल में हल्का सा फ्रूट को हम रात को ही धो के फ्रिज में रख देते तो ठंडा हो जाएगा नेचुरल। फिर सुबह में उसको काट के सीधा संतरे का जूस या मौसम्बी का जूस निकालने में कहाँ देर लगती है, अभी तो हैंडी आता है ना, छः संतरे में तो मस्त 500 एम एल की बोतल भर जाती है। बस उसको ये छान के संतरे का जूस भर देते हैं और नींबू पानी एक बोतल, दो बोतल जूस देते हैं। फिर केले ले जाता है, कभी एप्पल कभी पेयर, जो आप नाका बोलते हो।
नहीं रखना चाहिए, लेकिन आप ट्रॉपिकाना या फिर बाहर का जूस पीते हो, जो भी पैकेट आता है, फ्रूटी पीते हो, वो कितनी पुरानी है, तो इससे तो अच्छा है ना, क्योंकि ये तो बच्चा तीन घंटे में पी जाएगा। अगर साढ़े छः बजे आपका बच्चा घर से निकलता है तो आप उसका जूस छः सवा छः बजे ही निकालोगे ना, निकाल के भरा हॉट एंड कूल बॉटल में, और अगर ठंडा नहीं, कभी भूल गए हैं तो आइस का एक क्यूब डाल दिया, वो ठंडा रहेगा तो उसको पसंद भी आएगा। और ये नींबू पानी और ये जूस, मेरे बच्चे कभी बीमार नहीं हुए। भले फ्रूट जूस ताज़ा ही देना चाहिए, वो तो पहली ही रिसेस में पी जाते हैं, वो कहाँ रखते हैं। जैसे ही रिसेस हुई नहीं, क्योंकि उनको खेलने जाना होता है ना, तो खाने का वक्त नहीं होता है, फटाफट पी जाते हैं, फिर खेलने लगते हैं। फिर जब भी दूसरी रिसेस होती है तो फ्रूट्स वगैरह खा लेते हैं लंबी रिसेस में, ऐसा आराम से। मैं कभी सब्जी रोटी नहीं बनाती हूँ, ना ही कभी सैंडविच देती हूँ। फ्रूट्स और वेजिटेबल, मेरे बड़े बेटे को ककड़ी, टमाटर और पालक के पत्तियाँ पसंद थी, तो मैं पालक की पत्तियाँ रात को धो के फिर कपड़े में ऐसे रख के, रात को पॉलीथीन में कपड़े में लपेट के पॉलीथीन में फ्रीज में रखती थी। सुबह में उसको निकाल के उसको कपड़े में लपेट के उसके लंच बॉक्स में रखती थी मैं। वो पालक की पत्तियां खाता था, डेढ़ सौ ग्राम पालक खा जाता था, बड़ा वाला। उसको बहुत पालक की पत्तियां, ककड़ी रखो, बस ककड़ी को मैं बोलती हूँ कि केवल चख के खाना। मैं साबुत ही रखती हूँ, काट के नहीं, क्योंकि काटने से न्यूट्रिशन कट जाते हैं। तो काटने का बच्चों को सिखाया ही नहीं है। ये आपके दांत किस काम के हैं। खुद तोड़ो, चेक करो और खाओ। एप्पल खा रहे हो, नाशपाती खा रहे हो तो चेक करो, धो के रखते हैं अच्छे से। बस यही सब ले जाते हैं बच्चे। और कभी पॉपकॉर्न भी रखना पड़ता है घर में बनाया हुआ, कभी मुरमुरे भी रखने पड़ते हैं कि बस में जब वापस आते हैं, सुबह साढ़े छः बजे निकलते हैं, शाम को समझो साढ़े तीन चार बजे आते हैं, तो शाम के वक्त शरीर आपको सोडियम मांगता है, यानी कि नमक वाला नमकीन कुछ खाने की इच्छा हर इंसान को होती है शाम को। तो वो एक हमारा शरीर का नियम होता है कि शाम को शरीर का सोडियम लेवल थोड़ा डाउन हो जाता है। पूरा दिन हम काम करते हैं ना और नमक नहीं लेते हैं, तो शाम के वक्त अगर सोडियम यानी कि नमकीन खाने की इच्छा हो तो आप मुरमुरे, सेके हुए पोहे का चिवड़ा, मखाना, मखाना को भी हम हल्का पहले धूप में रखते हैं, फिर हल्का सा जरा सा तेल रख के उसमें हल्दी और ये सेंधा नमक डाल के उसको सेक देते हैं। और फिर ऊपर कभी बोले तो गैस बंद करके ऊपर चाट मसाला या काली मिर्च ऐसे हम बना के थोड़े से कभी मखाना दे देते हैं। एक तो नमकीन चीज़ रखनी पड़ती है, लेकिन घर की बनाई हुई, बाहर का तला भुना नाश्ता नहीं। अगर वो सेव भी खाना चाहता है मुरमुरे के साथ तो घर में बना लीजिए ना, दो संचे ऐसे ऐसे करने में कहाँ देर लगती है। तो वो आप बना सकते हैं और भेल जैसा अपने बच्चे को दे सकते हैं। चटनी एक छोटी डिब्बी में दे देने की, वो चटनी डाल के भेल बना के खा लेंगे। तो हम अपने बच्चों को जो सुबह में नाश्ता देते हैं, रोटी और सब्जी छः बजे बनाते हैं और बच्चे खाते हैं दस ग्यारह बजे, ये मृत भोजन बिल्कुल मृत हो जाता है। ये तो घंटा भर ही फ्रेश रहता है, घंटा या ज़्यादा से ज़्यादा डेढ़ घंटा। लेकिन हम अपने बच्चे को ये रोटी पराठा ये जो सब कुछ बना के आप फ्रैंकी वैंकी जो भी बना के देते हो, ये गलत है। आपका लाडला जब स्कूल से घर आता है तब उसे आप गरम गरम खिलाइए। दाल चावल सब्जी रोटी बच्चे को खिलाने में मना नहीं करते, सब कुछ खिलाइए, लेकिन ब्रेकफास्ट सुबह का फ्रूट्स वेजिटेबल्स जूसीस यही होना चाहिए। टोटल अल्कलाइन फूड। आपका बच्चा कभी ओबेस नहीं होगा, क्योंकि चीज़ बटर पनीर और दूध तो बंद है, तो कैसे ओबेस होगा। बेकरी बिस्किट बंद है, पाव बंद है, ब्रेड बंद है, कैसे ओबेस होगा। भले वो दो रोटी गेहूं की खाए तो भी कोई दिक्कत नहीं, लेकिन खाने से पहले उसे प्लेट भर के सलाद खिलाए, सलाद की आदत डाले। खीरा, टमाटर, कच्चा प्याज, हरा वाला प्याज, जो भी सीजनल मूली आती है तब मूली, उसको पहले खाना सिखाइए, फिर बाद में परोसिए। पहले उसको सिखाइए कि पहले बेटा सलाद ही खाओ, तो आपका बच्चा सलाद खाना सीख जाएगा, फिर उसे सलाद के बगैर चलेगा ही नहीं। साथ में अगर पानी मांगता है तो आप पानी की जगह पे गरम नींबू पानी भी दे सकते हैं, क्योंकि उसके साथ ठंडा देना ठीक नहीं है। जब गरम गरम भोजन करता है और बच्चा फिर उसके साथ, किसी के बच्चे तो कोल्ड ड्रिंक्स पीते हैं, गलत है, कोल्ड ड्रिंक्स नहीं, आप उसे नारियल के दूध की छाछ दे सकते हैं या फिर गर्म पानी में नींबू पानी बना के दे सकते हैं। आपने जापान में कभी किसी लड़की की कमर 28-30 से ऊपर नहीं देखी होगी। जापान में आप किसी भी इंसान से मिलो, वो बोलेंगे पानी, तो उनके घरों में मटका नहीं होता है, वो गर्म पानी ही पीते हैं, तो वो कभी ओबेस नहीं होते। आप भी ट्राई करके देखें जिनको वेट लॉस करना है, जब भी प्यास लगे गर्म पानी अपनी बोतल में भर के रखे और पिए, देखना आपका वेट भी लॉस होते जाएगा। अगर नींबू पानी उसमें नींबू और आ, केवल नींबू डाल के पिएंगे तो भी काफ़ी फ़ायदा है। आप शहद कभी-कभार ले सकते हैं।
शहद की जगह पे जो लोग शहद नहीं खाते वो लोग, ये है गुड़ का शहद, काकवी बोलते हैं, गुड़ का रस है। तो ये शहद की जगह पे आप मीठेपन में ये भी डाल सकते हैं, लेकिन चाय को नहीं पी सकते, है ना? ये तो आपको छोड़नी ही पड़ेगी। आप काढ़ा पीजिए, हम मना नहीं करेंगे, लेकिन चाय पत्ती को अब आप उबाल के ये दही शैम्पू डाल के आप बाल वॉश करेंगे, फिर मुझे बताना आपके बाल कैसे होते हैं, एकदम अच्छे। क्या होता है वो तो कम उम्र में, ये तो गलत भोजन खाया है तो होगा ना। ग्रीन जूस अगर पीते हैं, नारियल का दूध पीते हैं, बादाम का दूध पीते हैं, हेज़लनट का मिल्क पीते हैं, फिर देखो आपके बाल सफ़ेद नहीं होंगे। ये जो तेल है वो बहुत इफेक्टिव है। अब हम आगे चले कि जैसे किसी को बाईपास कहा गया है या हार्ट की बीमारी है, हार्ट तक पूरी तरह से खून नहीं पहुंचता है, यानी कि हार्ट का पंपिंग केवल 25 या 30 परसेंट हो गया है, उनके लिए जो रामबाण इलाज है वो है लहसुन। तो ये जो चीज़ है ना हार्ट टॉनिक, ये लहसुन से बनी हुई है। आप किसी भी चीज़ में कच्चा लहसुन भी दे सकते हैं, लहसुन की चटनी बना के भी खिला सकते हैं, क्योंकि वो तो ऐसे कच्ची है। लेकिन इसमें कच्चा लहसुन का अर्क, कच्चा अदरक का अर्क, एप्पल साइडर विनेगर, नींबू का रस, ये चारों ढाई सौ ढाई सौ ग्राम, तो वन के जी हुआ, तो वन के जी प्योर शहद है। इससे ये कच्चा ही बनाया जाता है। ये एक पौना एक कप या पौना कप गुनगुना पानी ले लो और दोपहर को जब आपका सुबह में जब भी आप उपवास खोलते हो उसके बाद, और रात को सोने से पहले आप अगर ये गुनगुने पानी में लेते हो तो आपके अगर आप पंप लेते हो, अस्थमा, दमा, पंप, बीपी और कोलेस्ट्रॉल, ये सब में ये बहुत फ़ायदा करता है। कोलेस्ट्रॉल भी कम हो जाता है इससे। बीपी की दवाइयाँ भी छूट जाएगी, पंप भी छूट जाएंगे। अस्थमा के दर्दी और जो हार्ट वाले पेशेंट है और बीपी के पेशेंट, उनके लिए तो इतना फ़ायदेमंद है। ये आप हमेशा ले सकते हैं। जो रोगी है वो एक पहले आप जब बहुत आपको तकलीफ है तब आप दो बार या तीन बार ले सकते हैं, लेकिन आपकी तकलीफ कम हो जाए, आपके पंप अगर लेते हैं छूट जाए, तो रोज़ाना एक बार आप जारी रखेंगे तो कभी आपको पंप नहीं लेने। इसमें केवल अर्क है और कुछ भी नहीं है। ये आपका कोलेस्ट्रॉल कभी नहीं बढ़ने देगा।
लहसुन का, अदरक का, एप्पल साइडर विनेगर है, नींबू है और शहद है। नहीं, चार चीज बराबर है, चारों का जो प्लस होता है वन के जी जैसे, उतना शहद है। ये बनाना मुश्किल है क्योंकि बिना पानी का रस कैसे निकालोगे? इसके लिए स्पेशल मशीन चाहिए।
जो ये ना हो घर में
तो यहाँ से गुलाब सर से ले लेना।
नहीं जो ना लेना हो तो तो सिंपल तरीका क्या है?
लहसुन खाइए, हार्ट के लिए बोल रहे हैं। हाँ, कच्चा लहसुन लीजिए,
अस्थमा के लिए अस्थमा हो तो अगर ये नहीं लेना हो तो क्या
लहसुन लीजिए, प्याज लीजिए कच्चा, अदरक का सेवन कीजिए, सौंठ का सेवन कीजिए, लेकिन ये बहुत फायदेमंद है। आप केवल दो महीना आप इसका प्रयोग करके देखें, आपका अस्थमा का पंप 110% चला जाएगा।
फिर हार्ट ब्लॉकेज भी खुल जाती है।
हाँ, इससे ब्लॉकेज भी खुल जाती है, बाईपास भी बंद रहता है।
मैडम ये बाद में मिलेगा हमको कहाँ से? यहाँ से एक बोतल ले जाएंगे बाद में
एक बोतल थोड़े ना ले जाते हैं।
चार पांच बोतल ले जाएंगे।
अरे ये तो ढाई सौ एम एल की है। आपको अगर ज़्यादा तकलीफ है तो आठ दस बोतल साथ में ले जाने की, ये खराब नहीं होती है, ये साल भर वैसी की वैसी ये बाहर ही रहती है। मैंने बताया ना, इसका सेवन करना है आपको, आधा या पौना कप गुनगुना पानी लेना है और उसमें आपको ये पाँच से सात एम एल डाल देना है। ये जूस जैसा लगता है क्योंकि उसमें शहद कितना है। आप गर्म पानी में उसको मिला के पी लो, फिर देखो असर, रात को नींद कैसी आती है। दोपहर को तकलीफ है, अगर कोलेस्ट्रॉल ज़्यादा है, ब्लॉकेज है, तो आप ये दिन में दो या तीन बार ले सकते हैं। एक महीना आपने ले लिया अच्छे से, आपका कम हो जाएगा। फिर आप खान पान में भी आप परहेज परहेज करोगे ना, फिर आप दो बार, फिर आप एक बार कर सकते हैं। तो इसमें कोई हर्ज नहीं, ये नेचुरल है, ये कोई दवाई नहीं है, ये केवल टॉनिक है, प्योर अर्क है और बिना पानी वाला, तो ही टिकता है बारह महीने। ये बारह महीने थोड़े ना चलेगा, आप दो बार लोगे ये हफ्ता भर चलेगा।
ऑनलाइन नहीं मिलेगा बाद में? अगर हम अब बॉटल खत्म हो जाएंगे ऑनलाइन नहीं मिलेगा ये?
ऑनलाइन रखा हुआ नहीं है, ये अहमदाबाद में मिलता है और इधर भोपाल में मिलता है। बाकी बम्बई वाले मंगवाते हैं, लेकिन उनके साधकों के पुर्त, बस उससे ज़्यादा नहीं मंगवाते हैं। तो आप कहीं से मिल जाएगा आपको। आप ऑनलाइन, आप गुलाब सर को ही इधर आप बोलोगे तो ये ऑनलाइन ही हुआ ना, वो भिजवा देंगे ना कुरियर में, वो भी भिजवा सकते हैं, अहमदाबाद से हम भी भिजवा सकते हैं।
हाँ, दोनों जगह पे। और हमने तो ये कई पेशेंट पे हमने इसका उपयोग किया है और कई पेशेंट के करीबन एक महीने में नहीं होंगे तो 1500 से 2000 लोग इससे स्वस्थ हो रहे हैं और अपने रोग से मुक्त हो रहे हैं, दवाइयों से मुक्त हो रहे हैं। इससे हमें बहुत अच्छा रिजल्ट मिला है। ये आप ले सकते हैं और इससे आपको कोई भी नुकसानी नहीं होगी, क्योंकि हम खुद अपनी माँ को देते हैं। मेरी माँ भी यही लेती है, उसको भी बाईपास कहा था, नहीं करवाना पड़ा, वो तो कितने सालों से ले रही है। पहले वो खुद बनाती थी, अभी हम लोग उसको बना के देते हैं। लेकिन वो एकदम नेचुरल है, इसमें और कोई भी प्रिजर्वेटिव नहीं डाला। नींबू और एप्पल साइडर विनेगर वो नेचुरल प्रिजर्वेटिव है, वही चीज़ है, तो आप ले सकते हैं। अब जिसको खून की कमी है ज़्यादा, जिसका हीमोग्लोबिन कम रहता है तो ही इम्यूनिटी डाउन होती है, और इम्यूनिटी डाउन होने से हमें सारे रोग होते हैं। तो जिसका खून शुद्ध करना है, यानी साफ करना है, खून को बढ़ाना है और डायबिटीज़ भी मिटाना है, तो उसमें ये प्रिकली पैर का जूस काम करता है। इसमें डेट वेट कुछ होती नहीं है, ये बनता रहता है, आता रहता है। स्टिकर तो पुराने पड़े होते हैं तो वो चिपका देते हैं, ऐसा नहीं है, माल तो ताज़ा ही आता है। लेकिन क्या स्टिकर अगर पुराने पड़े हैं तो क्या करेंगे, चिपका देंगे ना। तो स्टिकर चाहे कोई भी हो, आप स्टिकर पे मत जाना, ये चीज़ फ्रेश है। लेकिन डायबिटिक पेशेंट हो या खास करके यंगस्टर्स लड़कियों को, जिनको हीमोग्लोबिन की कमी आजकल ज़्यादा रहती है, उनको अगर हम चिया सीड के साथ ये देते हैं तो बहुत फ़ायदा करता है। चिया सीड डायबिटीज़ भी मिटाता है, अपने हार्मोन को भी बैलेंस करता है, वेट भी, पेट ज़्यादा है ना, कौन कोई मुझे पूछ रहा था ये कैसे कम करे, हाँ इससे इससे कम होगा। ये चिया सीड एक चम्मच भिगा दे, अगर आपको सुबह पीना है नौ बजे के करीब तो रात को भिगा दे, कांच के गिलास में भिगा देने का चम्मच घुमा के, पौना गिलास पानी में भिगा दे, और सुबह में जब भी आपको ये खोले ना, खोलने के बाद आप फ्रीज में रखें, अभी पहले तो बाहर रख सकते, इसमें स्टीविया है, ये एक नेचुरल स्वीटनर है जिससे डायबिटिक पेशेंट को काफ़ी फ़ायदा होता है। तो ये कैप है, इसको हिला के आपको कैप भर के वो भिगाए हुए चिया सीड में डाल देना है, हिला देना है, जरा सा नींबू भी आप डाल सकते हैं, फिर हिला देना है और आप बैठ के पी लीजिए।
प्रिकली पेयर, प्रिकली पेयर ये इंग्लिश नेम है इसका, जो गुजराती में इसको फिंडला कहते हैं। ये होता है कैक्टस के पेड़ पे। आप जानते हो कैक्टस का पेड़ जो कांटों वाला होता है, जो खेतों की बाउंड्री में लगाया जाता है, जिसके ऊपर विंटर में लाल कलर के फल आते हैं, जिसमें बहुत से कांटे होते हैं, छुओ ना तो भी चुभ जाए, उसका जूस है ये। और ये एक्सपोर्ट होता है, ये मार्केट में बिकने वाली चीज़ नहीं है। मार्केट में तो 100, 200, 300 में मिलता है, पानी जैसा पतला। ये तो प्योर पल्प है और इसमें स्टीविया है। बाहर तो चीनी की चाशनी डालते हैं जो आपको ज़्यादा नुकसान करती है। ये तो प्योर है, ये चीज़ एक्सपोर्ट होती है, ये मार्केट में नहीं मिलेगी, ये चीज़ यहीं से आपको मिल जाएगी। ये है बहुत इफेक्टिव। मेरे बेटे का हीमोग्लोबिन, उसको डेंगू हुआ था, बिल्कुल डाउन हो चुका था, 9 में से 14 केवल डेढ़ महीने में, केवल डेढ़ महीने में। बहुत फास्ट हीमोग्लोबिन बढ़ाता है। एक है प्रिकली पेयर का जूस, दूसरा है वीट ग्रास का जूस और अपना ग्रीन जूस। ये तीन चीज़ें अगर इंसान रोज़ाना लेता है ना, उसका हीमोग्लोबिन कभी भी डाउन नहीं होगा, नेवर, कभी भी नहीं। ये चीज़ बहुत कारगर है, ये भी आप ले सकते हैं। अब किसी को बी ट्वेल्व कम है, अभी तो बी ट्वेल्व ज़्यादातर लोगों को कम ही रहता है, तो क्या करें? उसके लिए हीमोग्लोबिन, कैल्शियम और बी ट्वेल्व, साथ में डी थ्री भी। ये एक सी फूड है, Spirulina. ये सब कोई दवाई नहीं है, ये नेचुरल चीज़ है Spirulina. इसमें भरपूर बी ट्वेल्व है। केवल एक आइसक्रीम स्पून आप ऐसे ही ले लो या फिर आप पानी में मिला के ले लो या ग्रीन जूस में मिला के, थोड़ा सा ग्रीन जूस उसमें डाल दो, हिला के पहले पी लो, फिर ऊपर दूसरा ग्रीन जूस पियो या आखिर में पियो। इसका कोई टेस्ट नहीं है, टेस्टलेस है, लेकिन इससे आपके बी ट्वेल्व के इंजेक्शन पंद्रह दिन में बंद हो जाएंगे। दूसरा एक नेचुरल वे, दो अंजीर रोज़ाना भिगाए, दो अंजीर रोज़ाना भिगाए दिन में, और शाम के वक्त जब आप नींद से जगते हो, जब आपको कड़ी भूख लगती है, तब ये भिगाए हुए अंजीर को आप कटोरी से बाहर निकाल ले चम्मच से, और उसका जो पानी है उसमें आप फ्रेश ईस्ट, जो बेकरी शॉप में मिलता है, ब्रेड बनती है ना, वहाँ पे मिलेगा आपको फ्रेश ईस्ट, चने के दाने ला के उसको फ्रीज़र में रखना, क्योंकि वो गीला आता है। बस वो आप चने के दाने जितना थोड़ा ही लाने का, चालीस पचास रुपये का, फिर ताज़ा ताज़ा लाने का। बस उसको चाकू की ऊपर की अगले वाली जो धार होती है उससे या फिर फॉक से ऐसे निकाल दे, क्योंकि फ्रीज़र में रखेंगे। चने के दाने जितना इष्ट आप ये अंजीर के पानी में मिला के आप पी जाओ और ऊपर अंजीर खा जाओ, आपके पैरों का दर्द भी ज़्यादातर चला जाएगा और बी ट्वेल्व भी बढ़ने लगेगा। इंजेक्शन तो बंद ही हो जाएंगे। ये Spirulina और भिगाए हुए अंजीर और अंकुरित Alfa Alfa Seeds, उसमें भी भरपूर बी ट्वेल्व है। Alfa Alfa Seeds जानते हो तो गूगल पे देख लेना, उसको रचका कहते हैं, हिंदी में गदब कहते हैं। जो गाय को हम नहीं खिलाते हैं हरा वाला घास चारा, जो मेथी जैसे पत्ते होते हैं जिसके आगे लवंडर फूल रहते हैं, गदब, उसको Alfa Alfa कहते हैं। उसके सीड आते हैं, उसको आप हफ्ते भर के लिए स्प्राउट करके रख दे और अपने सलाद में या मुट्ठी भर खाएंगे, आपका नी रिप्लेसमेंट बंद रहेगा, क्योंकि दर्द ही चला जाएगा। कैल्शियम इतना बढ़ेगा ना कि बॉडी पेन चला ही जाएगा।
पैरों में दर्द के लिए आपने क्या बताया था?
पैरों के दर्द के लिए एक तो बबूल सीड होता है,
अंजीर वगैरह।
हाँ, अंजीर को, दो अंजीर को भिगाने का और उसका पानी जो है, आप जैसे पाँच छः घंटा आपने भिगा दिया, फिर उसके पानी में आप फ्रेश ईस्ट चने के दाने जितना मिला के पी जाए और ऊपर अंजीर खा जाए।
कहाँ से
बेकरी शॉप जहाँ पे ब्रेड बनती है वहीं पे मिलेगा, उनको बोलने का फ्रेश ईस्ट दो, चालीस पचास रुपये का इतना सा आता है, इतना ही लाने का और फ्रीजर में रखने का, वो बाहर तो पंद्रह मिनट में खराब हो जाएगा। लाया वैसे तुरंत रख दो। तो ऐसे आप ये अंजीर और फ्रेश ईस्ट ले सकते हैं। हाँ, नी के लिए, नी के लिए Alfa Alfa Seeds है और दूसरा है बबूल सीड, उसको आप शहद के अंदर मिला के चाट सकते हैं। बबूल सीड इधर दो पैकेट है। और दूसरा गिलोई आता है, गिलोई जानते हो, नीम गिलोई? हाँ, वो रा, बाबा रामदेव वाला नहीं बोल रही मैं, नीम गिलोई की लकड़ियाँ आती है, फ्रेश लकड़ियाँ, वो आप भिगा दो। मेरे पास एक वो रेड कलर की थैली थी ना, रेड कलर की बैग, उसमें गिलोई है, हाँ वो मुझे चाहिए।
ये नीम गिलोई बीपी में, डायबिटीज़ में, सब में फ़ायदा करती है, हर रोग में फ़ायदा करती है, चाहे कोई भी इंसान ले ले। ये केवल लकड़ियाँ हैं, ये तो मैं एक ही पैकेट लाई हूँ केवल, क्योंकि मैं सैंपल के लिए लाई हूँ। ये नीम गिलोय की लकड़ियाँ हैं, इसको आप अच्छे से साफ करके थोड़ा कूट के पानी में भिजा दे, इतनी सारी, एक गिलास पानी में, तांबे के लोटे में या फिर कांच के गिलास में, हाँ आप रख सकते हैं।
लोहे की बेल घर पे लगाई हो तो।
हाँ तो वो फ्रेश बहुत अच्छा है, हाँ हाँ बहुत अच्छा है। बस उसको आप फ्रेश उसके तोड़ के थोड़ा कूट के आप उसको भिगा दीजिए कांच के गिलास में, और फिर आपको जब जैसे आपको सुबह भिगाया और शाम को पीना है तो आप उसमें उस टाइम पंद्रह पत्ते तुलसी के ऐसे पीस के डाल दे और आधी चम्मच हल्दी डाल दे और इसका आप सेवन कीजिए। आपका शुगर का लेवल चाहे 500 क्यों ना हो, फट से नीचे आएगा। इससे ऐसा नहीं कि केवल शुगर गिरता है, बीपी भी कंट्रोल करता है, हड्डियों को भी मजबूत करता है।
गिलोय गिलोय और
तो ये मेरे पास एक डिब्बी है ग्रीन कलर की, जो जिसके अंदर नीम गिलोई है, फिर ये बबूल सीड है, नगोड़ के पत्ते हैं, काफ़ी औषधियाँ हैं उसमें, सब मिला के जो बनाया गया है वो ऐसा एक फॉर्म है एक डिब्बी में, जिसको आप गर्म पानी के साथ उसके अंदर चम्मच है उतना ले सकते हैं। उससे बॉडी पेन कोई भी हो, कहाँ भी हो, चला जाता है।
शुगर के लिए क्या बताया?
शुगर के लिए नीम गिलोई, हल्दी और तुलसी, बीपी, डायबिटीज और skin disease, psoriasis, eczema, skin में खुजली, कोई भी परेशानी हो तो इसका नाम है पनीर फूल।
गिलोय और
ये दूध से नहीं बनता है, ये पाकिस्तान में होता है। ये एक नेचुरल फूल है, बहुत सॉफ्ट होता है, टूट जाता है। इसके अंदर जो पत्तियां भी है वो भी आपको भिगा देने की। डायबिटिक पेशेंट 10 से 12 दाने जितना भिगाएगा रात को धो के आधी कटोरी पानी में। बीपी का पेशेंट 5 या 7 दाने, ज़्यादा नहीं। बीपी और स्किन डिसीज 5-7 दाने। बस रात को एक आधी कटोरी पानी में आप भिगा दीजिए और सुबह में उठते ही, जब आप उठते हो, फिर जब आप किचन में जाओ तब इसको केवल हाथों से मसल दो। आधी कटोरी पानी है उसमें मसल दो, फिर छोड़ दो। फिर जब आपको ऐसा लगे कि अब मुझे कुछ लेना है तब उसको आप फिर से मसल के छान लो, छन्नी से, स्टील की छन्नी से।
और ये पी जाओ, ये कड़वा होगा, ये पी लो। इसके बाद आधा घंटा कुछ भी ना लो। फिर आधे घंटे बाद आप जो भी लेना चाहते हो, ग्रीन जूस है या नींबू पानी है, आप जो भी लेना चाहते हैं आप ले लो। आपका शुगर का लेवल आहिस्ता आहिस्ता, आपकी गोलियां छूट जाएगी, आपका इंसुलिन भी छूट सकता है अगर आप इसका रेगुलर सेवन करते हैं तो। सोराइसिस, एक्जिमा बिल्कुल चला जाएगा, चाहे कैसा भी आपको दराज है, कुछ भी है, सब कुछ चला जाएगा। ये बहुत ही इफेक्टिव है। पनीर फूल जिसको भी चाहिए ना, इधर ही काउंटर लगा है, सब कोई हर कोई चीज थोड़ी थोड़ी है। ये रहा ना काउंटर, इधर ही लगाया है। तो क्या है, आपको जो भी चीज चाहिए आप इधर से ले सकते हैं, क्योंकि फिर क्या है, आपको पूछना भी है ना, तो मैं इधर ही बैठी हूँ कि ये किसके लिए है। तो आप ऐसे ले सकते हैं, सारे सीड ले सकते हैं। मैंने बताया था काली किशमिश दाने वाली, अंदर से सीड वाली, और उसके अंदर मैंने तीन काली छोटी हरड़ मिलाने को बोला था ना, तीस काली किशमिश और तीन काली छोटी हरड़, ये दो ही है, लेकिन ये ऐसी होती है, कड़क रहती है, लेकिन भिगाओगे तो सॉफ्ट हो जाएगी। उसको फिर चाकू से दो तीन पीस करके काली किशमिश के साथ डाल देने का, इसका पानी फेंकने का नहीं, उपयोग में लेने का। और मिक्सी में चटनी जार में क्रश कर दो, फिर छान लो। इससे पित्त शांत होता है, एसिडिटी शांत होती है, इससे वायु का समन होता है। तो ये चीज बहुत ही कारगर, और ये नेचुरल प्रेशर भी आपका बनाएगा। इसको आप रात को भी पी के सो सकते हैं। मुनक्का, जो बड़े बड़े किशमिश नहीं आते, उसको भी आप सुबह में पंद्रह दाना भिगा के आप बेटी बिटिया को या जेंट्स को दे सकते हैं जिनको प्रोस्टेट की तकलीफ है। उनको आप ये मुनक्का भिगाए हुए रात को वो पंद्रह दाने खा लेंगे और उसका पानी पी जाएंगे, तो देखना उसके प्रोस्टेट की तकलीफ में भी उनको आराम होगा।
मुनक्का और काली किशमिश अलग अलग है।
हाँ, मुनक्का और काली किशमिश दोनों अलग है। मुनक्का तो ब्राउन कलर के आते हैं, मेरे पास नहीं है। और ये चीज़ें आप लोगे, और तरबूज के बीज वो भी प्रोस्टेट में काम करते हैं। तो ये सब चीज़ें इधर है, आप कोई भी लेना चाहते हैं तो आप ले सकते हैं। आप इसका उपयोग करें।
मैडम उन्होंने बताया कि थोड़ा सा हल्दी आप सवेरे खा लीजिए तो आपको शुगर में और बाकी चीज़ें में अच्छा रहता है।
हाँ, बहुत अच्छा रहता है। हल्दी का सेवन सबसे अच्छा है, लेकिन उसको आप अकेली हल्दी खाए, उसके जगह आप अजवाइन के साथ या जीरा अजवाइन के साथ खाएंगे हल्दी, या तुलसी के साथ, या भिगाई हुई गिलोय के साथ, तो वो और फायदा करेगा।
मतलब थोड़ा सा हल्दी, अजवाइन और थोड़ा जीरा लेकर आप खा लीजिए।
पीस के रख देने का, अजवाइन और जीरा आपको पीस के रख देने का, उसमें हल्दी भी मिला देने की, सब समान मात्रा में। हाँ, एक डिब्बी भर के रख दो, सुबह में डिब्बी रेडी है, आप बस उसमें चम्मच भी रखिए, ऐसे करके ले लिया। लेकिन सुबह सुबह नहीं, हो सके तो थोड़ा उपवास कीजिए, बाद में लीजिए, फास्टिंग के थोड़ा फास्टिंग, मैं ज़्यादा नहीं कहती हूँ, करीबन नौ बजे तक, वो तो हो सकता है ना, नौ दस बजे तक इतना भारी नहीं है ये।
मैडम ये कच्चा लेना है या रोस्ट
दस ग्यारह बजता ही वैसे
हाँ, तो बच जाते तो कितना अच्छा है। ये आपका एयर फास्टिंग हो जाएगा तो लंघनम परम औषधम, यही आपका परम औषध है। सुबह का फास्टिंग आपकी सारी दवाइयाँ बंद करवा देगा। फिर आप आधे आधे घंटे में ये जो चीजें बताई ये आप ले सकते हैं,
तो मैडम हम जो है स्प्राउट्स में चना और मूंग फुला करके देते हैं, जीरा और अदरक डाल के।
ले सकते हैं। नहीं कोई नुकसान, आपको हजम होना चाहिए, इससे आपको पेट में दर्द नहीं होना चाहिए। चना मूंग कम, चना कम लीजिए, मूंग भले आप दो चम्मच ले ले, लेकिन चना एक ही चम्मच ले, अंकुरित वो, और बहुत चबा चबा के खाए, वो साबुत अपनी पॉटी में नहीं निकलने चाहिए, वरना फिर आप उसको क्रश कर दो चटनी जार में, चटनी बना लो और फिर खाओ। अंकुरित कम खाए, क्योंकि एज के हिसाब से अंकुरित को पचाना इतना आसान नहीं है, उसके लिए एक्सरसाइज चाहिए। आप एक्सरसाइज करते हो, जॉगिंग करते हो, साइकिलिंग करते हो, स्विमिंग करते हो तो आप खा सकते हैं, जिम करते हो तो हम मना नहीं करते, लेकिन अंकुरित गेहूं भी बहुत अच्छे हैं, वो सोने जैसे कहे जाते हैं, लेकिन गेहूं सच्चे अच्छे खाद वाले मिले तो, गोबर के खाद वाले, तो वो आप ले सकते हैं। बाकी है नेचुरल, बच्चे हैं ना, बिस्किट मांगते हैं ना, ये ओट्स के बिस्किट है, इसमें नेचुरल ऑर्गेनिक गुड़ मिलाया हुआ है, स्वीट भी है और नमकीन भी है, जीरा अजवाइन वाले ओट्स है। तो बच्चों को आदत छुड़ानी है तो इसके भी छः सात पैकेट ही होंगे। ये बहुत हेल्दी है और बच्चों को ये देके आप आहिस्ता आहिस्ता बिस्किट सी, बिस्किट की आदत से दूर कर सकते हैं। नेचुरल मिठाई है, एनर्जी बार यहाँ भी है, नीचे भी मिलती है नेचुरल मिठाई, अपने जो हेल्थ स्टोर है ना वहाँ भी मिलती है। ये तिल, मूंगफली, गुड़, ड्राई फ्रूट और शहद के लड्डू है, केवल तीन पैकेट है। ये एनर्जी बार, जब भी भूख लगी दो तीन खा लिए, बस आपका पेट भर जाएगा।
ये कच्चे ही है। इसमें है पिंड खजूर और इसमें है पिंड खजूर और ड्राई फ्रूट, यानी कि बादाम, काजू, पिस्ता, ये सब बहुत सारा डला हुआ है, जिसको एनर्जी बार कहते हैं। इसका चॉकलेट की तरह भी आप कर सकते हैं खजूर के अंदर डाल के। और बच्चों को अगर दो पीस रोज़ाना दो, इससे हीमोग्लोबिन, आयरन, कैल्शियम सब कुछ मिल जाएगा बच्चों को। ये बहुत हेल्दी है, आप भी खा सकते हैं। ऐसी तीन चीज़ें हैं जो नेचुरल है, बाकी सब सीड है, चाट मसाला। अब एक रह गया है, बोलो तो लूँ, ले लूँ। ये है American Baking Soda. ये आपका अंदरूनी सफाई करेगा, छोटी आंत बड़ी आंत दोनों साफ करेगा। इससे कैंसर भी चला जाता है। केवल कैंसर नहीं, बीपी, डायबिटीज, वेट लॉस, ये सब में कारगर है, क्योंकि अंदर से पुराना मल चार पांच दिनों में निकालना शुरू कर देता है। काला काला इतना बू मारता मल निकलेगा, आप सोचोगे इतना डालते नहीं, ये निकलता कहाँ से है, इतना निकलेगा। लेना का, लेना कैसे है उसकी विधि। लेना है इसे, आप एक बड़ा गिलास कांच का लीजिए और उसमें आप वन फोर्थ ग्लास यानी कि तीन घूंट जितना पानी लीजिए, बाकी का गिलास खाली रखिए। उसमें आप आधा या एक नींबू निचोड़े और ये नींबू पानी रेडी हो गया। बस जब भी आपका उपवास आप खोलते हैं, अगर आप डायबिटिक है तो पहले आप पनीर फूल का सेवन करें, उसके आधे घंटे बाद इसका सेवन करें। आधा चम्मच आपको ये छोटी आधी चम्मच, हाँ बहुत बड़ी नहीं, छोटी आधी चम्मच आपको ये American Baking Soda लेना है और उसी चम्मच को आप जैसे ही पानी में डालोगे उभार आएगा सोडा की तरह, इसीलिए बड़ा गिलास कहते हैं। बस यूं डाला, उसी से फटाफट हिला के एक या दो घूंट में पी जाओ, उसको रखना नहीं है, तुरंत पी जाना है दो घूंट में। इससे फटाफट आपका मल निकल जाएगा। इसकी साइकिल है पंद्रह दिन की, पाँच दिन एक टाइम, पाँच दिन दो टाइम, पाँच दिन तीन टाइम। जैसे कि आप सुबह में दस बजे लेते हो तो चार घंटे के बाद दोबारा ले सकते हैं तीन टाइम में। और सुबह शाम लेते हो तो आप छः से आठ घंटे का बीच में गैप रखें। और एक बार यानी दिन की शुरुआत जब भी करते हो कुछ लेने की, तब आप ये ले, उस कोई भी चीज़ एक लेना, उसके बाद आधे घंटे का गैप रखें ताकि उसका असर बने।
ये लेने से अंदरूनी सफाई तीन या चार दिन के बाद तुरंत शुरू हो जाए, ज़्यादा से ज़्यादा पाँच दिन में। लेकिन इसकी साइकिल आपको पूरी करनी है। अगर आप ज़्यादा ओबेस हो, ज़्यादा बाहर है, महीने की साइकिल कर लो। पंद्रह दिन जो आपने किए ना, पाँच दिन एक टाइम, पाँच दिन दो टाइम, पाँच दिन तीन टाइम, एक टाइम। हाँ, पहले चढ़ने की सीढ़ी, फिर जो सीढ़ी उतरते हैं ना, तो वो फिर ऐसे करनी है, पाँच दिन तीन टाइम, पाँच दिन दो टाइम, फिर पाँच दिन एक टाइम, एक महीना कंप्लीट हो जाएगा ये साइकिल को। इससे ज़्यादातर बीमारी चली जाएगी। आपका पैरों, पैर जो भारी भारी रहते हैं और पेन करते हैं, जिनको भी बॉडी पेन है, ये लेंगे ना हंड्रेड एंड टेन परसेंट, दस दिनों में तो आप नाचने लगोगे, झूमने लगोगे। आपके पैर एकदम हल्के फूल हो जाएंगे, क्योंकि अंदर से इतना सारा मल निकलेगा। आपने सोचा नहीं होगा इतना निकलेगा। एनिमा जरूरी है, और ये लो, इसके साथ Spirulina जरूरी है, इसके साथ हीमोग्लोबिन जरूरी है, चिया सीड और ये ये सब उसके सब्सटीट्यूट है, उसके साथ में लेने हैं। ये सर्जिकल स्ट्राइक करनी है। बहुत सारी, कितनी सारी दवाइयाँ लेते हैं, ये तो सब नेचुरल चीजें हैं। ये लेने के बाद किसी की भी तबीयत खराब नहीं हुई है। बस मात्रा आप सेट कीजिए, अगर पतले हैं तो थोड़ा सा लीजिए, आइसक्रीम स्पून ये वाला, American Baking Soda. तो ये सब जो प्रोडक्ट है वो इधर है। आपको जो भी, आपको क्या चीज़ चाहिए मुझे नहीं पता है, लेकिन आप ले सकते हैं और इसका उपयोग आप शुरू कर दीजिए, आपको परिणाम मिलना भी शुरू हो जाएगा। अभी आप शायद रसाहार में हो ना, तो अभी चालू मत करना, रसाहार खत्म होने के बाद शुरू कर सकते हैं। घर पे जाके भी कर सकते हैं, कैसे भी कर सकते हैं।
मैडम डायबिटीज वाले को हनी लेना है
क्या लेना है?
हनी शहद।
शहद। शहद आप ले सकते हैं, लेकिन कम मात्रा में ले। इतना भी उपयोग ना करें कि आप केवल मीठा ही खाएं। आपके लिए उत्तम में उत्तम है तो है साइट्रिक फूड, सब जो भी खट्टे हैं वो आपके लिए बहुत अच्छे हैं। हम ये नहीं कहते कि आप बिल्कुल ना लो, कभी-कभार ले सकते हैं, फल खा सकते हैं।
मैडम बहुत सारे लोग बोलते हैं शुगर फ्री कहीं कुछ अच्छा नहीं है।
नहीं अच्छा है, बहुत गलत है, इसीलिए तो इसमें स्टीविया डाला है। शुगर फ्री कभी नहीं, वो तो बहुत नुकसानदेह है। स्टीविया उसका नेचुरल फॉर्म भी आता है। हाँ
स्टीविया का भी शुगर।
आता है स्टीविया से मीठा रहता है स्टीविया
अच्छा वो मुझे नहीं पता है, लेकिन आपको किस चीज़ में चाहिए लेने के लिए? नेचुरल स्वीटनर मीठा करना है तो फिर आप शहद मिलाइए, उससे अच्छा तो प्योर से, अगर प्योर शहद है ना तो वो आपको नुकसान नहीं करेगा। लेकिन मार्केट में मिलने वाला अगर शुद्ध है तो आप स्टीविया ले सकते हैं, हम मना नहीं करेंगे, लेकिन वो आपको विश्वास वाला होना चाहिए। शुगर पेशेंट कितने हैं? एक ही है। अच्छा है, है तो उनको ना रात को सोने से पहले दो करेला, दो टमाटर और दो ककड़ी का जूस पीने का, उसके अंदर आप एक दो पीस लहसुन डाल दो, ये बहुत अच्छा काम करेगा, आपका शुगर का लेवल भी डाउन लाएगा।
रात को पीना है सुबह पीना है?
सुबह तो आप ग्रीन जूस वगैरह पी सकते हैं, रात को पीना है क्योंकि सुबह का फास्टिंग किसी को ज़्यादा आता है जब चेक करते हैं ना, तो भोजन सोने के तीन घंटे पहले करना है तो, लेकिन प्लीज़ डायबिटिक पेशेंट हो सके तो कच्चे पे चले, कम से कम हंड्रेड डेज, और आगे चलो तो चतुर्मास, आपका डायबिटीज़ हंड्रेड एंड टेन परसेंट खून से चला जाएगा। फिर हम आपको गन्ने का रस भी बोलेंगे, आपको आम भी बोलेंगे, आप कितना भी खाओगे नहीं आएगा, लेकिन साथ में रोटी खाओगे तो आएगा। आम रस के साथ अगर रोटी खा ली तो शुगर यूँ जंप लगा के आएगा। इसलिए रोटी नहीं खानी है, जौ की रोटी आप आम रस के साथ नहीं, कोई भी फल खाने अकेले खाने, दोपहर को खाने, शाम को आपको पकवा खाना है तो मिलेट्स खाइए तो आपका शुगर नहीं बढ़ेगा। ये डॉक्टर खादर वाली आज रात को देख लेना ना। हाँ जी,
ये
क्या?
पेपर में लिखा हुआ है।
हाँ ये रहे ना, सब मिलेट्स है। ये है, इसमें लिटल है, कोडो है, फिर बनियार्ड है, फिर ब्राउन टॉप है, फॉक्सटेल है, यही सब है, इसमें भी यही सब है। तो ये सब आप ले सकते हैं, ठीक है। तो आज का सेशन यहीं तक। मुझसे बोलने में कोई भूल हुई हो, आपको कुछ गलत लगा हो तो हमें माफ़ करना। सबको प्रणाम, हरिओम।
मैम एक प्रोटीन का बता दीजिए कि प्रोटीन का क्या सब्स्टिट्यूट है, बच्चे जिम करते हैं तो वो पनीर या।
तो अंकुरित, अंकुरित आप शौक से खिलाइए। मेरा बेटा भी जिम करता है और अंकुरित अच्छे से खाता है, लेकिन चबा चबा के।